नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो इस क्लास में हम एनक्लेक्स के जो आगे के जो क्वेश्चन हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो हम क्वेश्चंस पढ़ रहे थे, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं और उसके बारे में अच्छे से हम डिस्कस करते हैं कि ये क्वेश्चन हमें क्या बता रहा है। और मैं आशा करता हूँ कि आपको जो प्रीवियस जो टेन क्वेश्चन हैं वो अच्छे से समझ में आए होंगे। एक बार आप जितने भी जो क्वेश्चन हैं दोस्तों उनको आप जल्दी जल्दी क्या किया करो, रिवाइज किया करो, ठीक है, ताकि आपको जल्दी से क्या होते जाए, क्लियर होते जाए। मैं हर, मैं भी कोशिश करूंगा, जैसे आज तो अभी दस ही क्वेश्चन हुए हैं तो इतनी बड़ी बात नहीं है, तो जैसे छः सात दिन हो जाएंगे तो मैं आपको एक छोटी सी वीडियो बना के उन सबको एक बार रिवाइज करवाऊंगा, ताकि आप खुद भी नहीं कर पाओ तो कम से कम मेरी वीडियो देखकर ही इनको रिवाइज कर लो, ठीक है। तो नेक्स्ट है sitz bath are ordered for a client with an episiotomy during the postpartum period. दो टर्म है हमारे पास इंपॉर्टेंट इसमें, एक आया सिज बाथ और दूसरा आया है एपिजियोटोमी। कह क्या रहा है क्वेश्चन बाद में देखेंगे, पहले बात करते हैं इनकी सिज बाथ की। सिज बाथ मैं थोड़ा फास्ट फास्ट बोलूंगा ताकि हम कई सारी जो डिटेल्स हैं वो एक साथ हम ले सके, जान सको आप, क्योंकि धीरे धीरे बोलूंगा तो दस ही क्वेश्चन होंगे, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप, आपको नॉलेज बहुत ज्यादा मिले। देखो सिज बाथ जो है एक जर्मन वर्ड से लिया गया है, ठीक है, एक जर्मन वर्ड से ये लिया गया है, आपको याद करने की कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए मैं बता रहा हूं। जिस जो जर्मन जो वर्ड था उसका वो वर्ड था सिजबार्ड, ठीक है, क्या था, सिजबार्ड था। सिज का मतलब वहां पर जर्मन में बोलते हैं सिटिंग को, इसको बोलते हैं सिटिंग, सिटिंग यानी बैठना, और बार्ड का मतलब होता है बात, बार्ड का मतलब क्या होता है, बात, मतलब कि बैठकर जो नहाते थे ना वो लोग, उसको क्या कहते थे, वो सिज बात कहते थे, वो मतलब क्या कहते थे उसको, वो सिज बेड कहते थे, ठीक है। तो सिज बेड से ये वर्ड बना हमारा, क्या बना, सिज बात। अब आप कहोगे सर इसमें इसमें क्या अंतर है, तो सिज बात में भी हम क्या करते हैं कि जो क्लाइंट जो होता है उसको हॉट वाटर टब में बैठाते हैं, ठीक है, जो हॉट, जो वाटर है हॉट वाटर टब है उसके अंदर बैठाते हैं, तो उसमें भी वो सिटिंग करके ही वो बाथिंग ले रहा है एक तरह से, और उसमें भी तो इस, ये, इसलिए ये वर्ड वहां से आया है। तो सिज का मतलब सिटिंग होता है। तो अब, अब आज के बाद आपको ये पता रहता है ना कि कहाँ से वर्ड आया, इसका क्या मीनिंग है, तो हम कभी भूलते नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें आता है कि कितनी डिग्री फारेनहाइट टेम्परेचर देते हैं, तो एक सौ पाँच से लेकर और एक सौ दस डिग्री फारेनहाइट टेम्परेचर देते हैं। यहां तक से ये नॉलेज सबको रहती है, लेकिन इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जानना आपके लिए बहुत जरूरी होता है दोस्तों, कि हम सिज बाथ जो है ना वो लेते हैं तो वो क्या काम करता है दोस्तों, सिज बाथ क्यों लेते हैं, क्यों डॉक्टर कहता है कि आप सिज बाथ लो, हेमोरॉइड के क्लाइंट को कहता है, हीलिंग करने के लिए भी कहता है। तो दोस्तों क्या होता है कि सिज बाथ के अंदर, सिज बाथ के अंदर जो वाटर जो होता है उसका टेम्परेचर होता है ज्यादा, वाटर का टेम्परेचर क्या होता है, ज्यादा होता है, ठीक है। आप ये जो भी क्वेश्चन है, जो बुक है, आप उनमें से ढूंढो और ढूंढ कर वहां पर उसके पास में ही लिखते जाओ, ताकि आपको चारों क्वेश्चन नहीं लिखने पड़े, उसके ऑप्शन नहीं लिखने पड़े, नहीं तो ये टाइम कंज्यूमिंग होगा, टाइम वेस्ट होगा। अभी आपका एग्जाम वैसे भी मान लो पास है तो भी, भी आपको प्रॉब्लम होगी, इसलिए आप उसके सामने क्या कर सको, इनको लिख सको, तो उसमें आपके क्या होगा, टाइम वेस्ट नहीं होगा और आपको याद भी रहेगा। सिज बाथ के अंदर क्या होता है दोस्तों, वाटर वाटर जो होता है उसका टेम्परेचर ज्यादा होता है, ठीक है। वाटर का जो टेम्परेचर है वो क्या हो रहा है, ज्यादा है। देखो यहाँ पर, जिसके कारण क्या होता है कि जहां पर हम सिज बाथ लेंगे वहां की जो वेसल्स जो होती हैं, वहां की जो ब्लड वेसल्स होती हैं, वो ब्लड वेसल्स क्या होंगी दोस्तों, डायलेट हो जाती हैं। ब्लड वेसल्स क्या हो जाती हैं, डायलेट हो जाती हैं, ठीक है। डायलेट होने का मतलब समझ गए हो, इतना भी बताना नहीं पड़ेगा। जैसे ऐसे है ब्लड वेसल, तो ये हॉट वाटर के कारण क्या होती है, डायलेट होती है। और कोई भी चीज डायलेट होगी, उसकी साइज बढ़ेगी, तो उससे ब्लड सप्लाई क्या होगी दोस्तों, ज्यादा होगी। ब्लड सप्लाई क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और ब्लड सप्लाई अगर ज्यादा बढ़ जाएगी तो उससे क्या होगा, हीलिंग फास्टर होगा। हीलिंग क्या होगा, तेज होगा। हीलिंग क्या होगा, ज्यादा तेज होगा। इसलिए हम क्या देते हैं, सिज बाथ देते हैं। इसलिए हम क्या देते हैं, सिज बाथ देते हैं। सिज बाथ का कनेक्शन पेन से नहीं है। अगर आपको ऑप्शन में मिलता है कि इससे पेन होता है, सही होता है, तो पेन से इसका कोई लेना देना नहीं। मेन जो इसका पर्पज है that is improve the healing, या फिर आपको ऑप्शन में वो क्या देगा कि वेसल्स को क्या करता है, ये डायलेट करता है। अगर आपको इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन मिलता है तो वही उसका आंसर होगा। तो पहली चीज हमने पढ़ ली सिज बाथ। मैंने दो टर्म बताए थे कि मैं इनको बताता हूं आपको। दूसरा जो टर्म है दोस्तों वो है एपिजियोटोमी। एपिजियोटोमी, तो एपिजियोटोमी का मतलब क्या होता है, इसको हम पेरिनियोटोमी भी कहते हैं। सबसे पहला इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन से स्टेज ऑफ लेबर में किया जाता है, तो सेकंड स्टेज ऑफ लेबर में किया जाता है। सेकंड स्टेज ऑफ लेबर में जस्ट आफ्टर क्राउनिंग, ठीक है, क्राउनिंग से जस्ट आफ्टर। कई बुक में आपको जस्ट बिफोर मिलेगा, लेकिन इसका जो आंसर होगा जस्ट आफ्टर क्राउनिंग ही मिलेगा, ठीक है। क्राउनिंग का मतलब क्या होता है आप समझ गए होंगे कि जो फीटल हेड है जो पेरिनियम में बाहर की तरफ आता है फिर वापस अंदर की तरफ नहीं जाता है, मतलब यह फीटल हेड विजिबल जब होने लग जाता है लेबर के प्रोसेस में, जब फीटल हेड क्या होने लग जाता है, विजिबल होने लग जाता है, उसका सर दिखाई देने लग जाता है, उसका क्राउन दिखाई देने लग जाता है। सर का मतलब यहाँ पर क्राउन है, तो उसे हम किस नाम से जानते हैं, क्राउनिंग के नाम से जानते हैं। तो एक्चुअली में क्या होता है कि अपने आप अगर वो हेड बाहर आता है, प्राइमरी ग्रेविडा में ज्यादातर एपिजियोटोमी किया जाता है, और एक ऐसा प्रोसीजर नहीं है कि हर वुमन के अंदर ही किया जाए, ध्यान रखना इलेक्टिव प्रोसीजर है। गवर्नमेंट हॉस्पिटल में कर जरूर देते हैं, हर प्राइमरी ग्रेविडा का एपिजियोटोमी करते हैं, लेकिन करना नहीं चाहिए। ये एक कैसा प्रोसीजर होना चाहिए, इलेक्टिव प्रोसीजर होना चाहिए कि आप इसमें करो इसमें नहीं करो, ऐसा होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हर किसी के अंदर ही कर दिया जाए ये, ठीक है, रूटीन प्रोसीजर नहीं होना चाहिए ये। तो क्राउनिंग, दूसरे इसमें एक क्वेश्चन आता है कि सेकंड स्टेज ऑफ लेबर में, और दूसरा एक इसके अंदर जो क्वेश्चन आता है दोस्तों वो ये आता है कि इसके अंदर हम कौन सा ब्लॉक देते हैं, ठीक है, मतलब कि जो एनेस्थीसिया है वो कौन सा दिया जाता है। तो इसका जो एनेस्थीसिया दिया जाता है दोस्तों दैट इज पुडेंडल ब्लॉक। कौन सा एनेस्थीसिया दिया जाता है, पुडेंडल ब्लॉक दिया जाता है, पुडेंडल ब्लॉक दिया जाता है, ठीक है। अब आप एक बार लिख ही लो कि किसके अंदर कौन कौन से एनेस्थीसिया देते हैं, यहां पर ये क्वेश्चन भी आपका हो जाएगा, ठीक है। एनेस्थीसिया के बारे में थोड़ा सा लिख लो, एनेस्थीसिया। एनेस्थीसिया लिखने से पहले आप एक चीज समझो कि पेन जो होता है उसका रीजन क्या है। तो पेन किस किस के रीजन के कारण होता है दोस्तों, एक जो पेन का रीजन होता है that is cervical contraction. Cervical जो कॉन्ट्रैक्शन जो होता है ना दोस्तों उसके कारण पेन होता है। दूसरा सर्वाइकल डायलेशन, सर्वाइकल जो डायलेशन है उसके कारण भी क्या होता है दोस्तों, पेन होता है। और सर्वाइकल डायलेशन के अलावा जो पेन जो होता है that is perineal pain, perineal pain. जो पेरिनियल के अंदर क्या आता है दोस्तों, थोड़ा सा खिंचाव आता है, उसके कारण जो पेन होता है, जो अभी हम बात कर रहे हैं इसी की, मतलब कि जो क्राउनिंग के टाइम जो पेन होता है that is perineal pain. Cervical contraction कब कब होता है? फर्स्ट स्टेज में होता है, सेकंड स्टेज में होता है, थर्ड स्टेज में होता है। तो हम कह सकते हैं कि सर्वाइकल कॉन्ट्रैक्शन का पेन तीनों स्टेज के अंदर प्रेजेंट होता है। सर्वाइकल डायलेशन कौन सा होता है आप जानते हो, सिर्फ फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर के अंदर ही क्या होता है, सर्वाइकल डायलेशन होता है, इसलिए सिर्फ फर्स्ट स्टेज के अंदर ही क्या होगा, सर्वाइकल डायलेशन का पेन होगा। पेरिनियल जो पेन होता है, पेरिनियल का जो अंदर खिंचाव आता है, पेरिनियल में टीयर होता है, क्योंकि क्राउनिंग जब होगी ना तो हेड उसको क्या करेगा, कोशिश करेगा, तो उसके कारण जो पेन होता है वो सिर्फ और सिर्फ किसमें होता है, सेकंड स्टेज ऑफ लेबर में होता है, सेकंड स्टेज ऑफ लेबर में होता है, और ये ज्यादातर आफ्टर क्राउनिंग होता है, ठीक है, आफ्टर क्राउनिंग। अब देखो सर्वाइकल कॉन्ट्रैक्शन के जो पेन है उसको टी टेन से एल वन इसका क्या है, रीजन है। अगर आपसे कोई पूछे कहां से कौन सी नर्व रूट इसका रीजन है, तो T ten to L one इसका क्या होता है दोस्तों, रीजन होता है। सर्वाइकल डायलेशन का जो रीजन है that is S one, S two and S three. S one, S two और एस थ्री इसका क्या होता है, रीजन होता है। और अगर आपसे कोई पूछता है कि पेरिनियल पेन का क्या है, तो उसका जो रीजन होता है दैट इज पुडेंडल नर्व। कौन सी नर्व होती है, पुडेंडल नर्व होती है। अब देखो सर्वाइकल कॉन्ट्रैक्शन के लिए उसको ट्रीट करने के लिए इस वाले पेन को कि सर्वाइकल कॉन्ट्रैक्शन के कारण पेन नहीं हो, पूरे लेबर में भी पेन नहीं होता, ठीक है, तो इसके लिए हम क्या देते हैं, एपिड्यूरल एनेस्थीसिया देते हैं। क्या देते हैं, एपिड्यूरल एनेस्थीसिया देते हैं। और एपिड्यूरल एनेस्थीसिया में जो ड्रग दी जाती है दैट इज ब्यूपीवैकेन, ठीक है, ब्यूपीवैकेन ड्रग दी जाती है। और ब्यूपीवैकेन जो ड्रग है उसका मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन क्या होता है, हाइपोटेंशन होता है। क्या होता है, हाइपोटेंशन, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। जल्दी जल्दी मैंने बता दिया, आप लिख लेना। सर्वाइकल जो डायलेशन है उसके कारण जो, जो ब्लॉक दिया जाता है दैट इज पैरा सर्वाइकल ब्लॉक, मतलब जो सर्विक्स है उसके चारों तरफ जाइलोकेन या लिग्नोकेन जो होता है उसको क्या कर देते हैं हम, एडमिनिस्टर कर देते हैं, तो ये पैरा सर्वाइकल ब्लॉक कहलाता है। कई बार वो क्वेश्चन कैसे बनाएगा अभी मैं बताता हूं। पुडेंडल जो नर्व है उसमें हम पुडेंडल नर्व ब्लॉक देंगे, पुडेंडल नर्व ही पेन कोज करवा रही है तो उसी को हम क्या कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं। वो क्वेश्चन देगा कि सर्वाइकल डायलेशन के पेन को रोकने के लिए कौन सा ब्लॉक दिया जाएगा, पैरा सर्वाइकल ब्लॉक। वो देगा कि सेकंड स्टेज ऑफ लेबर में पेन को रोकने के लिए आप कौन सा ब्लॉक दोगे। अब आप सोचोगे सेकंड स्टेज में, तो इसका जो आंसर होगा that is pudendal nerve block. या वो देगा कि एपिजियोटोमी में कौन सा ब्लॉक दिया जाता है, पुडेंडल नर्व ब्लॉक दिया जाता है, ठीक है। और वो आपको पूछ सकता है कि कॉन्ट्रैक्शन के कारण पेन को रोकने के लिए कौन सा ब्लॉक दिया जाता है, एपिड्यूरल एनेस्थीसिया। वो ये भी कह सकता है कि सिजेरियन सेक्शन में कौन सा ब्लॉक दिया जाता है, तो उसके अंदर भी क्या आएगा, एपिड्यूरल एनेस्थीसिया आएगा। मैं आशा करता हूं आपको ये सब समझ में आया होगा, जल्दी जल्दी मैंने आपको थोड़ा बताया है। अब इन चीजों को लिखना, बहुत सारी डिटेल्स हो जाएंगी आपकी ये, ठीक है। तो ये चीज बात हो गया। दूसरी चीज हमने क्या पढ़ी, एपिजियोटोमी पढ़ी। इसमें कौन सा ब्लॉक दिया जाता है दोस्तों, पुडेंडल ब्लॉक दिया जाता है। अब हमारे क्वेश्चन पे आते हैं।
तो दो चीजें हमने पढ़ ली, हम कई सारे जो टॉपिक्स हैं मैं क्लियर करवा दूँगा आपको। अगर 300 क्वेश्चन करेंगे, मैं आशा करूँगा, मैं अपने आप पे विश्वास करता हूँ कि मैं आपको लगभग, और आप लोग भी मेरे पे विश्वास करो कि मैं लगभग पूरी जो ओबीजी है वो इन 300 क्वेश्चन में आपको करवा दूँगा, ठीक है। एपिजिटोमी ड्यूरिंग द, क्योंकि अब, अब कहीं भी अगर एपिजिटोमी आएगा तो मैं ये जो इन्फॉर्मेशन है ये कम बताऊँगा, इसके अलावा जो इन्फॉर्मेशन है वो ज्यादा बताऊँगा, ऐसे ही हर चीज में करूँगा मैं, ठीक है। During the postpartum period, postpartum period के बाद में एक जो क्लाइंट है उसको क्या ऑर्डर, उसके एपिजिटोमी हो गया, एपिजिटोमी होने के बाद जो टाइम पीरियड है वो पोस्टपार्टम पीरियड है, क्योंकि बेबी हो गया होगा उसका, और उसके बाद का जो टाइम पीरियड होगा that will be known as postpartum period. Postpartum period में उसके क्लाइंट को क्या कहा गया कि आपको सिज बाथ करना है। A nurse encourages her to take the sitz bath. Nurse उसको क्या करती है, एनकरेज करती है कि आप एक काम कीजिए, आप क्या लीजिए, सिज बाथ लीजिए। क्यों? Because they aid the healing process. क्यों? क्योंकि सिज बाथ जो होता है वो हीलिंग प्रोसेस को क्या करता है, इंप्रूव करता है। अब ये, ये बात तो मैंने भी आपको बताई थी इंप्रूव करता है, तो अब ये तो क्वेश्चन में आ गया, तो वो तो मजा खत्म हो गया एक बात हीलिंग वाला। तो अब पूछ क्या रहा है वो देखते हैं। पहली बात, पहला ऑप्शन जो है प्रमोटिंग वैसोडाइलेशन, पहले ही ऑप्शन में हमें मिल गई। ये चीज बिल्कुल सही है कि सिज बाथ जो होता है वो वैसोडाइलेशन को क्या करता है दोस्तों, प्रमोट करता है। तो मैंने आपको यही बताया था कि सिज बाथ क्या करता है, वैसोडाइलेशन को प्रमोट करता है, उसके कारण ही क्या होती है, हीलिंग होती है। क्यों? ब्लड सप्लाई इंक्रीज होती है, ब्लड सप्लाई इंक्रीज होने के कारण क्या होता है, हीलिंग होती है। तो this is the, this is the correct option, ठीक है। अभी मैं राइट आंसर नहीं बोल रहा क्योंकि हमें बाकी के ऑप्शन भी देखने पड़ेंगे। दूसरा, क्लींजिंग द पेरिनियल टिश्यू, बिल्कुल गलत है। हम सिंपल वाटर यूज करते हैं, ऐसा कुछ वाटर नहीं है जो क्लीन करते हैं। इसके लिए अगर आपको क्लींजिंग करना है तो आप क्लींजिंग सॉल्यूशन लोगे, आप कुछ भी डिटोल लो, सेवलॉन लो, ऐसे अगर आप सॉल्यूशन ले रहे हो तो उसके द्वारा आप एक बताओ हॉट वाटर से क्या क्लीन होगा। पेरिनियल टिश्यू को अगर आपको क्लीन करना है, इन्फेक्शन से रोकना है, तो आपको ऐसे सॉल्यूशंस लेने पड़ेंगे जो क्या करते हैं, एंटी क्लींजिंग, जो क्लीनिंग का काम करते हैं, क्लींजिंग जो सॉल्यूशंस हैं वो यूज करने पड़ेंगे, एंटीसेप्टिक जो, जो सॉल्यूशंस है वो यूज करने पड़ेंगे। तो क्लीन तो नहीं करता ये, ठीक है, क्योंकि इसमें तो सिंपल क्या होता है, वाटर होता है, सिंपल क्या होता है, वाटर होता है। तो वाटर तो ये काम तो करेगा नहीं, वाटर क्लीन करने का काम नहीं करेगा, ठीक है, ऐसा क्लीन नहीं करेगा कि जैसे इन्फेक्शन पे कोई। तो ये हमारा पर्पज भी नहीं था कि हम भाई इस बात इसलिए थोड़ी कहते हैं कि लो एक बार आप क्लीन कर लो, वो तो सिंपल वाटर से भी हो सकता है, ठीक है, ऐसा नहीं है। तो क्लींजिंग नहीं होगा इसके अंदर, क्लींजिंग सॉल्यूशन के द्वारा क्या होती है, क्लींजिंग होती है। सॉफ्टनिंग द इंसीजनल साइट, तो सिज बाथ के द्वारा न तो सॉफ्टनिंग होती है न हार्डनिंग होती है, ऐसा कुछ नहीं होता, तो ये सॉफ्टन भी नहीं करता। इंसीजन साइट को सॉफ्ट करने के लिए हम देते हैं क्या, इससे क्या होगा, हीलिंग क्यों होगी, एक बार बताओ, अगर इंसीजन साइट सॉफ्ट भी हो गई तो उससे हीलिंग पे क्या फर्क पड़ेगा, कोई फर्क पड़ेगा नहीं। आप इसको ऐसे भी उल्टे तरीके से भी सोचकर आंसर को ला सकते हो। आप यहाँ पर सोचो कि लास्ट तक आपको हीलिंग लानी है, वैसोडाइलेशन कारण हीलिंग हो सकती है, आपको समझ में आ गया। क्लीन करने के कारण हीलिंग का कोई यहाँ पर लेना देना नहीं है, और वैसे भी वाटर यूज करते हैं तो सॉल्यूशन यूज नहीं कर रहे। तीसरा, इंसीजनल साइट सॉफ्ट हो गई, भाई इंसीजनल साइट सॉफ्ट हो गई तो उससे क्या फर्क पड़ेगा, सॉफ्टनिंग से कोई ऐसा लिखा हुआ आज तक हमने कभी पढ़ा है ये कि हाँ भाई इंसीजनल साइट सॉफ्ट हो गई, सॉफ्ट होने के कारण ऐसा होगा, तो ऐसा कभी भी नहीं होता कि सॉफ्ट होने के कारण हीलिंग बढ़ती हो। इसके बाद है tightening the rectal sphincter, rectal जो स्फिंक्टर है उसको क्या कर देता है, ये टाइट कर देता है। ऐसा हम कभी नहीं करता ये इस बात ऐसा कोई काम नहीं करता जो उल्टा काम हो, जो जो एबनॉर्मलिटी हो, ठीक है। ये तो हम किसके लिए कर रहे हैं कि कोई अच्छा काम करे, नहीं कि एबनॉर्मलिटी के लिए करे, ठीक है। तो न तो टाइटनिंग करता है, न ये सॉफ्टनिंग करता है, न ये क्लिंजिंग करता है, तीनों ही काम नहीं करता ये, टाइटनिंग, क्लिंजिंग, सॉफ्टनिंग नहीं करता। क्या करता है ये? प्रमोट करता है वैसोडाइलेशन को। तो हमारे इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा that will be promoting the vasodilation, promoting the vasodilation, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक client ask a nurse why she developed cervical polyps, how should the nurse respond, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में सर्वाइकल पोलिप्स की बात कर रहे हैं। मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में तो नहीं बताऊंगा, लेकिन जितना मैं बता सकता हूं आपको वो समझाता हूं मैं। सर्वाइकल पोलिप्स, देखो पोलिप्स का मतलब क्या होता है? पोलिप्स का मतलब क्या होता है कि जो एक एक्चुअली में फिंगर या ग्रेप्स लाइक स्ट्रक्चर्स बन जाती हैं, ठीक है। जैसे ये मान लो यूट्रस है और ये यहाँ पे सर्विक्स है, ठीक है, और ये वेजाइना होगी। तो जो सर्विक्स जो होती है ना, उसके इंटरनल जो लेयर होती है ना, उसके अंदर से क्या निकलती है, ऐसी स्ट्रक्चर निकल जाती है जो फिंगर लाइक या फिर ग्रेप्स लाइक स्ट्रक्चर होती है ना, ठीक है। इनको हम किस नाम से जानते हैं? पोलिप्स के नाम से जानते हैं। इनको हम किस नाम से जानते हैं? पोलिप्स के नाम से ही हम इनको जानते हैं। तो ये क्या होती है? बिनाइन, बिनाइन फिंगर लाइक और ग्रेप्स लाइक, ग्रेप्स लाइक ट्यूमर है, ट्यूमर ही है, लेकिन कैसा है? बिनाइन है। पहली बात, पहली बात क्या है? ये बिनाइन है। That rarely convert into, that rarely convert into carcinoma, convert into carcinoma. देखो इस वर्ड को पकड़ना, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि ये हमेशा ही किस में कन्वर्ट हो जाती है, कार्सिनोमा में, कैंसर बन जाता है, मैं ये नहीं कर रहा। रेयरली मतलब कि बड़ी मुश्किल से, बहुत मुश्किल ऐसे चांसेस होते हैं, कभी-कभी लाखों केसों में ऐसा देखा जाता है कि इसके कारण क्या हो जाए, कैंसर हो जाए, नहीं होता। पहला बात मैंने क्या बोला है, बिनाइन होता है ये, ठीक है, मैलिग्नेंट नहीं होता है। मैलिग्नेंट होता तो ये कैंसर में कन्वर्ट हो जाता, लेकिन ये बिनाइन होता है। दूसरा दोस्तों ये क्या होता है, रेयरली कन्वर्ट होता है, बहुत मुश्किल ही ऐसा कोई चांस होगा जो इसमें कन्वर्ट होगा, ठीक है। इसके अलावा देखो जो सर्वाइकल पोलिप्स है उसके होने के कारण ज्यादातर क्या होते हैं दोस्तों, देखो एक तो होता है इंफेक्शन, दूसरा होता है hormones, hormones imbalance, hormone imbalance, imbalance mainly estrogen, mainly estrogen hormone का अगर इम्बैलेंस हो जाता है तो उसके कारण ये होता है। या फिर जो ब्लड वेसल्स यहाँ की जो है ना वो क्या हो जाए, रुक जाएं, ब्लड वेसल्स क्लोग्ड हो जाएं, ब्लड वेसल्स क्या हो जाएं, क्लोग्ड हो जाएं, ठीक है। अब इसके कारण फर्क क्या पड़ता है, क्या क्या क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन आते हैं, एक तो क्या होने लग जाती है, ब्लीडिंग होने लग जाती है, ठीक है, ब्लीडिंग, और वो भी थोड़ी कई बार ज्यादा भी हो जाती है, तो हैवियर ब्लीडिंग होती है, हैवियर ब्लीडिंग, हाइपरमेनोरिया हो जाता है, ठीक है, क्या हो जाता है, हाइपरमेनोरिया हो जाता है। इसके अलावा ब्लीडिंग आफ्टर इंटरकोर्स, ठीक है, इंटरकोर्स के बाद में क्या देखने को मिलती है, ब्लीडिंग देखने को मिलती है, ब्लीडिंग आफ्टर इंटरकोर्स, ठीक है। तो इसको ज्यादातर क्या कर दिया जाता है, जब इसको पह-, पहचाना कैसे जाता है, बायोप्सी के द्वारा, ठीक है। इसका अगर आप डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन लिखो तो एक ही पेज में सारे आ जाएंगे। बायोप्सी के द्वारा इसको पहचाना जाता है और सर्जिकल इसको जब हम बायोप्सी लेते हैं उसी टाइम इसको क्या कर दिया जाता है, रिमूव। ज्यादातर ये सिंगल मिलती है, एक ही होता है, बहुत ही कम चांसेस होते हैं कि ये दो तीन एक साथ डेवलप होती हो। तो सर्वाइकल पोलिप्स कैसे होते हैं, बिनाइन ट्यूमर होते हैं, बहुत ही बिनाइन होते हैं, रेयरली ही कैंसर बन पाते हैं, ये कार्सिनोमा बन पाते हैं। बायोप्सी के द्वारा हम इनकी पहचान कर लेते हैं। इन्फेक्शन के कारण होता है, ब्लड वेसल्स की क्लॉग्ड होने के कारण, हार्मोन के इंबैलेंस के कारण, और इसमें ब्लीडिंग देखने को हमें मिलती है, ठीक है। तो ये क्या कहलाते हैं, इन्हें कहते हैं सर्वाइकल, मतलब सर्विक्स के अंदर है ये। सर्विक्स के अंदर क्या बनना, ग्रेप्स लाइक स्ट्रक्चर बनना, क्या कहलाते हैं, पोलिप्स कहलाते हैं। अब हमारे क्वेश्चन पे आते हैं। वैसे ऐसे क्वेश्चन आने के चांसेस कम होते हैं क्योंकि हमारे जो पोर्शन है उसमें ऑब्स्टेट्रिक्स ज्यादा है, गायनेकोलॉजी कम है, लेकिन फिर भी आपको अगर नॉलेज मिल रही है तो अच्छी बात है। आपको हो सकता है कि रेयरली वैसे है हमारे गायनेकोलॉजी कोर्स में, लेकिन इतना नहीं है, लेकिन क्या पता एक क्वेश्चन आ भी जाए कभी, तो आपको पता होना चाहिए। और वैसे भी पढ़ने में कोई ऐसे नहीं है कि अब आप जितने अगर तीन सौ क्वेश्चन ही है अगर मान लो उसमें एनक्लेक्स में, तो आप पूरे के पूरे करो, बीच के छोड़ोगे आपका कॉन्फिडेंस भी कम रहेगा कि दो चार क्वेश्चन मैंने छोड़ रखे हैं तो सारे ही हों और आपको मैं समझा ही रहा हूँ, तो वो प्रॉब्लम आपको होनी भी नहीं चाहिए। चलो देखते हैं अब क्वेश्चन। एक क्लाइंट आज की नर्स वाई सी डेवलप्ड, एक क्लाइंट है, एक उसके बाद पेशेंट आई, उसने बोला कि मेरे है ना सर्वाइकल पोलिप्स हो गया, क्यों हुआ है मेरे सर्वाइकल पोलिप्स, ठीक है, वो ये पूछ रही है। तो नर्स उसको बता रही है कि क्या क्या रेस्पॉन्स दे रही है। पहली बात क्या कर रही है, they are often malignant and must be removed, ठीक है। ये क्या कह रही है कि वो क्या है, अब आपको जो पोलिप्स जो है ना वो मेलिग्नेंट है, पोलिप्स क्या है, मेलिग्नेंट है। मैंने आपको पहली डेफिनेशन ये लिखाई है कि these are benign, तो पहला ये जो टर्म जो इसमें लिखा हुआ है ना मेलिग्नेंट, बिल्कुल गलत है। अगर यहां पर बिनाइन लिखा हुआ आता ना तो ये बिल्कुल सही रहता, ठीक है, बिनाइन। आगे की line and must be removed, हाँ रिमूव करना चाहिए, लेकिन ये मेलिग्नेंट नहीं होकर कैसे होते हैं, बिनाइन होते हैं, इसलिए ये जो सेंटेंस है ये बिल्कुल क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। आपने जो पढ़ा मिला आपको। Next, cervical polyps usually are precursor of precursor of uterine cancer. Precursor का मतलब क्या होता है कि किसी भी स्टेज से पहले की जो स्टेज होती है ना वो क्या कहलाता है, प्रीकर्सर कहलाता है, ठीक है। आप विटामिन में भी पढ़ते हो कि beta carotene is precursor of retinol, vitamin A का जो प्रीकर्सर होता है वो विटामिन ए, मतलब पहले क्या चीज होती है वो बीटा कैरोटीन, फिर किसमें चेंज हुआ, रेटिनोल में। ऐसे ही प्रीकर्सर मतलब क्या है कि सर्वाइकल पोलिप्स कैंसर से पहले की स्टेज है। और वर्ड क्या लिखा हुआ है, यूजुअली, वर्ड को पकड़ना बहुत जरूरी है दोस्तों। मैं इसलिए ही मैं हमेशा वर्ड को क्या करता हूं, अंडरलाइन करता हूं, इसको आपको समझाता हूं कि यहाँ पर रेयरली वर्ड लिखा है मैंने, इसमें लिखा है कि यूजुअली सर्वाइकल पोलिप्स इसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, कैंसर में होते हैं। यूजुअली होते हैं क्या, नहीं, मैंने कहा बहुत मुश्किल से होते हैं, रेयरली होते हैं। तो ये ऑप्शन भी आपका बिल्कुल गलत हो गया। अगर यहाँ पर रेयरली होता तो ये आंसर बिल्कुल सही हो जाता, लेकिन ये भी गलत है।
Next, they are usually benign. अभी तक ये लाइन बिल्कुल हमारी क्या है, एकदम सही लाइन है, कोई इसमें गलती नहीं है कि दे आर यूजुअली बिनाइन, हाँ सही है। And a biopsy rules out a malignancy, हाँ फिर भी बायोप्सी करवानी चाहिए कि क्या कोई मैलिग्नेंसी तो नहीं है, बिल्कुल सही है। हम मैंने आपको बताया कि डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन में हम बायोप्सी करवाते हैं, बिनाइन ही होती है ये, मेजोरिटी ऑफ केस में बिनाइन ही होती है, लेकिन फिर भी हम क्या करवाते हैं, इसका बायोप्सी करवाकर हम इसमें देखते हैं। ये सेंटेंस बिल्कुल सही है। अगला ऑप्शन और देख लेते हैं कि ये इससे बेटर हो सकता है क्या। Cervical polyps do not cause bleeding unless they are malignant. ये कह रहे हैं सर्वाइकल पॉलिप्स जो हैं वो जब तक ब्लीडिंग नहीं करते जब तक मैलिग्नेंट नहीं हो जाते। मैंने आपको अभी पढ़ाया कि सर्वाइकल पॉलिप्स ब्लीडिंग करते ही हैं, उसमें मैंने कहीं नहीं लिखा है कि आपको मैलिग्नेंट होंगे तभी करेंगे, ठीक है। इसका मतलब क्या है, ये बिल्कुल गलत है। मैलिग्नेंट ही नहीं, बिनाइन भी ब्लीडिंग करवाता है, बिनाइन भी और मैलिग्नेंट भी, दोनों में क्या होती है, ब्लीडिंग होती है, बिनाइन में भी और मैलिग्नेंट में भी। दोस्तों बिनाइन हो चाहे मैलिग्नेंट हो, दोनों में क्या होती है, ब्लीडिंग होती है। जबकि इसमें क्या लिखा रहा है कि सिर्फ मैलिग्नेंट के अंदर ही ब्लीडिंग होगी। ये ऐसे कह रहा है cervical polyps do not cause bleeding, cervical polyps जो है वो ब्लीडिंग नहीं करवाते जब तक कि वो मैलिग्नेंट नहीं हो जाते। बिल्कुल गलत है, वो मैलिग्नेंट नहीं है, अगर वो बिल्कुल बिनाइन है तो भी वो क्या करवाते हैं दोस्तों, ब्लीडिंग करवाते हैं। तो ये ऑप्शन भी बिल्कुल क्या हो गया, गलत हो गया। इसमें क्या होना चाहिए था, cervical polyps causes bleeding in both benign and malignant, ठीक है, दोनों के अंदर क्या करवाते हैं, ये ब्लीडिंग करवाते हैं। तो ये भी हमारा एक ही ऐसा ऑप्शन है जिसके अंदर कोई भी बात क्या नहीं लिखी हुई है, गलत नहीं लिखी हुई है, वो लिखी हुई है they are usually benign and a biopsy rule out a malignancy, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि विच फूड, ठीक है, ये थोड़ा सा वैसा क्वेश्चन है, मतलब फूड आइटम जो इंडिया से थोड़े से बाहर के हैं ये, लेकिन फिर भी इनकी जगह मैं दूसरे भी डाल दूंगा आपको तो भी आपको भी मिलेगा। देखो, which food selected by client with osteoporosis, पहली चीज क्या आई, ऑस्टियोपोरोसिस आई। तो ऑस्टियोपोरोसिस का मतलब क्या हो गया, दो वर्ड हैं इसके अंदर, एक है ऑस्टियो, ऑस्टियो का मतलब हो गया बोन, और पोर्क का मतलब क्या होता है, छिद्र होना, ठीक है, पोर का मतलब क्या होता है, छिद्र होना। तो इसमें क्या होती है, वीक हो जाती है बोन, क्या हो जाती है, वीक हो जाती है। क्यों हो जाती है, तो इसका मेन अगर रीजन पूछे तो एस्ट्रोजन हार्मोन की ज्यादातर कमी के कारण होती है ये फीमेल्स के अंदर भी, ठीक है। इसलिए ही मीनोपॉज के बाद में क्या देखने को मिलता है, हमेशा ऑस्टियोपोरोसिस देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि एस्ट्रोजन का लेवल क्या हो जाता है उस दौरान, कम हो जाता है। दूसरा, ऑस्टियोक्लास्ट की संख्या क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, ठीक है। ऑस्टियोक्लास्ट वो सेल होती है जो डेड सेल हो जाती है, ठीक है, जो खत्म करने का काम करती है बोन, बोन की जो सेल्स है वो ऑस्टियोक्लास्ट होती है। तो अगर ये खत्म होगी तो बोन कमजोर हो जाएगी। ऑस्टियोब्लास्ट जो होती है वो अच्छी सेल होती है, ठीक है। और ऑस्टियोसाइट क्या होती है, मैच्योर सेल होती है। पहले ऑस्टियोब्लास्ट बनेगी, वो मैच्योर होकर ऑस्टियोसाइट बनेगी, और फिर वो डेड होकर ऑस्टियोक्लास्ट बनेगी। तो अगर ऑस्टियोक्लास्ट बढ़ गई, इसका मतलब पक्का है कि जो चीज एक तरह से ऐसे मान लो जो सेल खराब सेल है, जो बेकार है, ठीक है, वो सेल क्या कहलाती है, ऑस्टियोक्लास्ट कहलाती है। तो वो सेल बढ़ेंगी तो हमेशा बोन क्या होगी दोस्तों, वीक हो जाएगी। बोन क्या हो जाएगी, वीक हो जाएगी। इसके अलावा कैल्शियम जो है, कैल्शियम इन बोन डिक्रीज, जो कैल्शियम जो है ना बोन के अंदर वो भी क्या हो जाता है दोस्तों, डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। अब आप एक बात बताओ, जिस बीमारी के अंदर कैल्शियम कम हो गया, आप कैसा कंटेंट दोगे उसके खाने में? खाने में से क्या दोगे? मैं कह रहा हूं कि एक बीमारी है जिसके अंदर कैल्शियम क्या हो गया, कम हो गया। अब आपको ये पूछ रहा हूं कि आप उसको खाने में क्या दोगे, तो आप कहोगे सर मैं उसको कैल्शियम दूंगा। अगर आप ये भी नहीं सोच सकते तो फिर तो कुछ सोच ही नहीं सकते। तो उसको कैल्शियम देना है। अब हमको उसको ऐसा फूड नहीं देना जिसके कारण क्या हो, बोन और ज्यादा वीक हो जाए, ठीक है। हमें उसे ऐसा फूड देना है जिसके अंदर क्या हो, कैल्शियम ज्यादा हो। तो ये क्या है, ये क्वेश्चन आप तभी कर सकते हो जब आपको इन चारों के बारे में पता हो कि इनमें क्या पाया जाता है, तभी आप कर सकते हो। अगर यहाँ पर रेड मीट भी नहीं लिखा होता, मीट भी लिखा होता तो भी यही आएगा। पहली चीज है रेड मीट, दूसरा है सॉफ्ट ड्रिंक, तीसरा है टर्निप ग्रीन्स, चौथा है एनरिच्ड ग्रेन्स, ठीक है। तो जो रेड मीट आता है, मीट का एक टाइप होता है रेड मीट, सॉफ्ट ड्रिंक्स जो कोल्ड ड्रिंक्स जो आती हैं सभी सॉफ्ट ड्रिंक्स होती हैं। टर्निप ग्रीन्स क्या होते हैं, टर्निप ग्रीन्स ये होते हैं आपके जो सलजम जो आती है उसका जो ग्रीन जो पार्ट होता है that is turnip green होता है, वो टर्निप ग्रीन्स होता है। और इसके बाद एनरिच्ड ग्रेन्स, ग्रेन्स जो होते हैं, ठीक है, जो भी दान ग्रेन्स जो होते हैं, अब आपको बताने की जरूरत नहीं है ग्रेन्स क्या होते हैं। तो ये सब चीजें क्या होती हैं, इनमें से हमें कौन सी चीज देनी चाहिए। सबसे पहला रेड मीट, रेड मीट लिखा हुआ या मीट लिखा है, हमें ऑस्टियोपोरोसिस के क्लाइंट को है ना मीट नहीं देना चाहिए। क्यों नहीं देना चाहिए? ज्यादा नहीं देना चाहिए। क्यों नहीं देना चाहिए, उसका रीजन सुनो। मीट के अंदर क्या होता है दोस्तों, मीट के अंदर होता है नाइट्रोजन। क्यों? मीट के अंदर होता है प्रोटीन। क्या होता है? प्रोटीन होता है। प्रोटीन का होता है ब्रेकडाउन। प्रोटीन का क्या होता है? ब्रेकडाउन होता है। और जब प्रोटीन का ब्रेकडाउन होता है तो प्रोटीन किसमें टूटता है दोस्तों? नाइट्रोजन में, ठीक है। क्या बनता है बॉडी के अंदर? नाइट्रोजन बनता है। अब हमारी बॉडी के अंदर एक सिस्टम पाया जाता है, हमारी बॉडी में क्या पाया जाता है? एक सिस्टम पाया जाता है कि अगर ब्लड के अंदर नाइट्रोजन बढ़ा, अगर ब्लड के अंदर क्या बढ़ा, नाइट्रोजन बढ़ा, तो उसके बैलेंस के लिए क्या होता है, उसका बैलेंस कैल्शियम करता है। उसका बैलेंस कौन करता है? कैल्शियम करता है। अब वो कैल्शियम आता कहां से है दोस्तों? तो ब्लड के अंदर नाइट्रोजन को बैलेंस करने के लिए, ये मान लो ब्लड है, इसके अंदर नाइट्रोजन है, उसको अगर बैलेंस करना है दोस्तों तो कैल्शियम चाहिए। इसको हम बोलते हैं बफर सिस्टम। क्या बोलते हैं? बफर सिस्टम बोलते हैं कि एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं ये। तो वो जो कैल्शियम है दोस्तों वो कहां से आता है? इस नाइट्रोजन को बैलेंस कैल्शियम ही करेगा। तो कैल्शियम कहां से आता है दोस्तों? बोन से आता है। कैल्शियम कहां से आता है? बोन से आता है। अब आप एक बात बताओ, उस क्लाइंट को पहले से क्या है? ऑस्टियोपोरोसिस है। उस क्लाइंट को पहले से क्या है? ऑस्टियोपोरोसिस है। मैंने आपको पहले बता दिया कि ऑस्टियोपोरोसिस के अंदर कैल्शियम क्या हो जाता है? कम हो जाता है। अब उस क्लाइंट को हमने रेड मीट दिया, रेड मीट देने से क्या होगा, उसका जो बचा हुआ जो कैल्शियम है वो भी क्या हो जाएगा, ब्लड में चला जाएगा, और बोन के अंदर और जो कैल्शियम है उसकी क्या आ जाएगी दोस्तों, कमी आ जाएगी। अगर और कैल्शियम की कमी आ गई तो ऑस्टियोपोरोसिस के जो सिम्टम्स वो बढ़ेंगे या कम होंगे? तो आप कहोगे सर कैल्शियम कम हो गया तो उसके सिम्टम क्या होंगे, बढ़ेंगे। इसलिए हमें मीट नहीं देना चाहिए। क्यों? क्योंकि मीट में होता है प्रोटीन, प्रोटीन का ब्रेकडाउन होता है नाइट्रोजन, और नाइट्रोजन को बैलेंस करने के लिए चाहिए कैल्शियम, और कैल्शियम कहां से आता है, बोन से आता है। इसलिए हम ऐसे क्लाइंट को कभी भी हम क्या नहीं देते हैं दोस्तों, ऐसे क्लाइंट को हम रेड मीट नहीं देते हैं।
मीट नहीं देते हैं। क्यों? क्योंकि नाइट्रोजन की अमाउंट बढ़ जाती है, जिससे कैल्शियम क्या हो जाता है, बोन के अंदर क्या हो जाता है, कम हो जाता है। ब्लड में तो बढ़ जाएगा लेकिन बोन के अंदर क्या हो जाएगा, कम, और हमें बढ़ाना है उसको, ठीक है, इसलिए हम ये नहीं देंगे। तो हमारा पहला ऑप्शन रेड मीट हो गया, ये हम नहीं देंगे। क्यों नहीं देंगे वो मैंने आपको बता दिया। दूसरा है सॉफ्ट ड्रिंक, इसका तो बहुत सिंपल सा रीजन है। इसके बाद नेक्स्ट है सॉफ्ट ड्रिंक। सॉफ्ट ड्रिंक क्यों नहीं देंगे? देखो सॉफ्ट ड्रिंक, जितनी भी सॉफ्ट ड्रिंक होती है दोस्तों, इनके अंदर फॉस्फोरस पाया जाता है। क्या पाया जाता है? फॉस्फोरस। फॉस्फोरस की अमाउंट क्या होती है इनमें ज्यादा होती है। और फॉस्फोरस का एक काम होता है, फॉस्फोरस हमेशा कैल्शियम के डाइजेशन को डिक्रीज करता है। It decrease the, it absorption को मैं डाइजेशन बोल रहा हूं, it decrease the absorption of calcium. अब आप एक बात बताओ, पहले आपने सॉफ्ट ड्रिंक पी ली, फिर आपने कैल्शियम का कंटेंट लिया, लेकिन आपने जब सॉफ्ट ड्रिंक पी तो आपका जो स्टोमक है उसके अंदर क्या है दोस्तों, आपके स्टोमक के अंदर क्या है, आपके स्टोमक के अंदर पहले से क्या है, फॉस्फोरस है। और ये फिर उसके बाद में आपने क्या खाया, कैल्शियम खाया। अब कैल्शियम यहां पे आया तो ये कैल्शियम क्या नहीं होगा दोस्तों, एब्जॉर्ब ही नहीं होगा। अब जब कैल्शियम एब्जॉर्ब ही नहीं हुआ तो ब्लड में नहीं पहुंचेगा, ब्लड से बोन में नहीं पहुंचेगा। अब जब बोन में नहीं पहुंच रहा तो कैल्शियम की क्या आ जाएगी दोस्तों, कमी आ जाएगी। तो सिंपल सी बात है कि सॉफ्ट ड्रिंक में फॉस्फोरस ज्यादा होता है और ये फॉस्फोरस क्या करता है, कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को रोकता है। और जब एब्जॉर्प्शन ही नहीं होगा कैल्शियम का तो कैल्शियम की बॉडी में फिर क्या आ जाएगी, और कमी आ जाएगी। अगर और कमी आ गई तो ऑस्टियोपोरोसिस के जो सिम्टम हैं वो और ज्यादा क्या हो जाएंगे दोस्तों, इंक्रीज हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। इसलिए भाई सॉफ्ट ड्रिंक क्या कर दो, बंद कर दो अगर आपके अंदर कैल्शियम की कमी है, ठीक है। देखो कितनी अच्छी नॉलेज मिली आपको। आप किसी को बताओगे कि क्या कारण है कि आपको सॉफ्ट ड्रिंक नहीं पीनी चाहिए, मत पियो, ठीक है। नेक्स्ट जो आता है इसके अंदर वो आता है एनरिच्ड ग्रेन्स। टर्निप ग्रीन मैं आपको इसके बाद में बताऊंगा। एनरिच्ड ग्रेन्स क्या काम करते हैं दोस्तों, एनरिच्ड जो ग्रेन्स है ना, इनमें आपको जानकर अचंभा होगा कि इनके अंदर दोनों ही चीजें पाई जाती हैं। इनके अंदर फॉस्फोरस भी पाया जाता है और इनके अंदर क्या पाया जाता है, प्रोटीन भी पाया जाता है। अब प्रोटीन क्या काम करेगा दोस्तों, इससे नाइट्रोजन बनेगी, ये नाइट्रोजन क्या काम करेगा, बफर का काम करेगा, तो कैल्शियम कम होगा। फॉस्फोरस क्या काम करेगा, कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को कम करेगा। अब दोनों ही चीजें मिलकर करेंगे तो, तो ये तो सबसे ज्यादा काम करेगा। तो एनरिच्ड जो ग्रेन्स जो होते हैं वो भी ऐसा काम करेंगे, ठीक है। तो ग्रेन्स जो है वो भी हमें नहीं खाने चाहिए। अब बचा हमारे पास एक ही, तो आपको आंसर तो पता लग ही गया कि इसका आंसर क्या है, टर्निप ग्रीन है। कारण क्या है दोस्तों कि टर्निप ग्रीन के अंदर, टर्निप मतलब सलजम होती है, ठीक है, ऐसे मत सोचना कि पता नहीं क्या ही चीज है, तो देखा ही नहीं हमने तो कभी।
तो टर्निप जो ग्रीन होती है दोस्तों, इसके अंदर क्या पाया जाता है एक्चुअली में? कैल्शियम पाया जाता है। और हमें चाहिए भी क्या? कैल्शियम ही चाहिए, ठीक है। एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के लिए याद रखना कि टर्निप ग्रीन में क्या पाया जाता है दोस्तों, विटामिन के पाया जाता है। क्या पाया जाता है? विटामिन के पाया जाता है। किसके अंदर दोस्तों? टर्निप ग्रीन के अंदर विटामिन के भी। तो वो पूछ सकते हैं इनमें से कौन सा फूड सब्सटेंस है जिसके अंदर विटामिन के की अमाउंट क्या ज्यादा होती है। तो एक बार विटामिन आ गए तो मैं आपको जल्दी जल्दी इन सबके केमिकल नेम और ये लिखा देता हूं, जल्दी जल्दी लिख लो। विटामिन, इधर लिख लो फैट सोल्यूबल, फैट सोल्यूबल ऐसे जो फैट के अंदर सोल्यूबल होते हैं, और दूसरे लिख लो वाटर सोल्यूबल। फैट सोल्यूबल के अंदर आपकी चार आती हैं, ए डी ए के, एक एड, ऐसे याद रख लेना, ठीक है। एक एड, एक एड आ गया बीच में, ठीक है। ए, ए को हम बोलते हैं रेटिनोल। वैसे इसके तीन रूप होते हैं, retinol, retinal and retinoic acid. तीनों याद हो जाएं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हो तो एक याद रख लेना सिर्फ क्या, रेटिनोल, ठीक है। विटामिन जो डी है इसका दो रूप होते हैं, ईर्गो कैल्सीफेरोल और कोली कैल्सीफेरोल। कोली कैल्सीफेरोल एक साथ सारे लिख लेना जल्दी जल्दी, आपको रिवाइज हो जाएगा ये। ई टोकोफेरोल, टोको मीनिंग का वर्ड का मीनिंग होता है प्रेगनेंसी, ये प्रेगनेंसी मतलब किसको बढ़ाता है, ये फर्टिलिटी को बढ़ाता है, ठीक है। तो टोकोफेरोल इसलिए इसका नाम पड़ा था, ठीक है। विटामिन के है, उसका जो नाम है वो है फाइलोक्विनोन एंड मीनोक्विनोन, दो रूप आते हैं इसके, फाइलोक्विनोन एंड मीनोक्विनोन, मीनोक्विनोन, ठीक है। सबके केमिकल नेम जरूर याद रखना। और फैट सोल्यूबल कौन सा है, एक क्वेश्चन तो विटामिन का ज्यादातर आता ही है और ज्यादातर सिंपल क्वेश्चन ही पूछते हैं। वाटर सोल्यूबल के अंदर एक तो आता है बी कॉम्प्लेक्स और एक आता है विटामिन सी। तो विटामिन सी आपको सबको पता ही है, एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। और जो बी कॉम्प्लेक्स है उसके अंदर आपके B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine और इसके अलावा बी ट्वेल्व है, ठीक है। ये सारी होती हैं। बी वन जो होता है उसका वो कहलाता है थायामीन। बी टू जो होता है दैट इज राइबोफ्लेविन, दूसरा पेन चेंज कर लेता हूँ, एक ही पेन से लिख रहा हूँ धमाधम, राइबोफ्लेविन। बी थ्री जो होता है वो नियासिन। बी फाइव जो होता है that is pantothenic acid, pantothenic acid. B six जो होता है that is pyridoxine. B seven जो होता है इसे हम बोलते हैं बायोटीन। बी नाइन जो होता है इसे हम बोलते हैं फोलिक एसिड। और बी ट्वेल्व जो होता है इसे हम बोलते हैं साइनोकोबालामिन, साइनोकोबालामिन, ठीक है। सबसे ज्यादा कंफ्यूजन है ना इसमें होता है कि बायोटीन पहले आता है या इसमें, तो आप इसे ऐसे याद रख लो बॉयफ्रेंड, ठीक है। इसे आपको याद रहेगा कि पहले बी आता है फिर एफ आता है। एक कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि इनमें से कौन सा विटामिन है, तो उसमें फोलिक एसिड दे देगा वो आपको, ठीक है। इसके अलावा आपको दे देगा वो आयरन दे देगा, तो आपको फोलिक एसिड लगेगा नहीं, अरे विटामिन नहीं है, लेकिन folic acid is also vitamin, that is vitamin B nine, ठीक है। ये क्या है, विटामिन बी नाइन है। तो ये सारे हमने विटामिन भी साथ में देख ली। अब आपको समझ में आ गया कि हमें टर्निप ग्रिप क्यों देना चाहिए, क्योंकि टर्निप ग्रिप के अंदर कैल्शियम की अमाउंट क्या होती है, ज्यादा होती है, ठीक है। अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देख लो आपको एक क्वेश्चन से कितनी नॉलेज हो गई। सबसे ज्यादा एनर्जी फैट देता है, ठीक है। जो कार्बोहाइड्रेट है वो चार किलो कैलोरी देता है लगभग, और जो आपका प्रोटीन है वो भी इतना ही देता है, लेकिन जो फैट जो होता है वो नाइन किलो कैलोरी देता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। चलो, what recommendation should a nurse give to clients who have fluid retention during pregnancy. देखो एक आपके पास पेशेंट आई, एक तो यहाँ क्लाइंट क्लाइंट बहुत ज्यादा लिखते हैं और हमारे एग्जाम में ज्यादातर पेशेंट लिखा हुआ है, ठीक है, ये क्लाइंट ही समझते हैं उसको। ये कह रहा है कि प्रेगनेंसी के दौरान किसी फीमेल को क्या हो गया, फ्लूइड रिटेंशन हो गया, मतलब बॉडी के अंदर फ्लूइड रुक गया, तो आपको उसको क्या रिकमेंडेशन देनी चाहिए। चलो तो बात करते हैं fluid retention during pregnancy. Fluid retention, fluid retention during pregnancy, इसको समझते हैं। सबसे पहली बात सुनो दोस्तों, फ्लूइड रिटेंशन जो होता है ना प्रेगनेंसी के दौरान बिल्कुल नॉर्मल होता है, मतलब कि ऐसा होता ही है, हर फीमेल के अंदर ही क्या होता है, फ्लूइड का रिटेंशन होता है। तो हम क्या कह सकते हैं, हो सकता है क्वेश्चन में लिखा जाए कि pregnancy is the state of hypovolemia, hypervolemia, hyponatremia, hyperkalaemia. तो ध्यान रखना फ्लूइड का रुकना इसको क्या कहलाता है, हाइपरवोलेमिया कहते हैं। तो pregnancy is the state of hypervolemia, pregnancy is the state of hypervolemia. Hypervolemia, hypervolemia का मतलब क्या हो गया कि फ्लूइड की अमाउंट प्रेगनेंसी के दौरान बॉडी के अंदर क्या हो जाती है दोस्तों, बढ़ जाती है। और कितनी बढ़ती है, लगभग 6.5 लीटर फ्लूइड क्या होता है, रिटेन होता है, ठीक है। 6.5 लीटर जो फ्लूइड है या वाटर है वो क्या होता है दोस्तों, क्या होता है, रिटेन होता है। दिस नेक्स्ट, अब फ्लूइड का अगर रिटेंशन होगा, फ्लूइड का अगर रिटेंशन होगा तो दोस्तों ये भी ध्यान रखना उसके कारण क्या होगा, एडिमा भी आएगा। लेकिन अगर एडिमा है तो वो एडिमा भी क्या होती है, नॉर्मल ही होती है। एडिमा अगर बहुत ज्यादा नहीं है ना, ठीक है, अगर सिर्फ मान लो लेग लेग के अंदर एडिमा है, अगर लेग में एडिमा है तो वो एडिमा भी क्या होती है, नॉर्मल। ऐसे नहीं पूरी बॉडी में एडिमा हो रही है, पिटिंग एडिमा हो गया, ठीक है, ऐसा एडिमा नहीं होना चाहिए, ठीक है। नॉर्मल तक मतलब थोड़ा बहुत एडिमा तो फ्लूइड रिटेंशन के कारण होगा, और वो एडिमा क्या होगा दोस्तों, नॉर्मल होगा, ठीक है। इसलिए ही जो हम पीआईएच पढ़ते हैं उसमें से उन्होंने एडिमा को हटा दिया, उसमें से उन्होंने एडिमा को क्या कर दिया, हटा दिया। पहले उसके अंदर आपको, आप जानते हैं प्रोटीन यूरिया आता था, ओलिगो यूरिया आता था एंड एडिमा आता था। अब उस क्राइटेरिया से उन्होंने एडिमा को क्या कर दिया, आउट कर दिया कि एडिमा नहीं समझा पाता है सही तरह से किसको, प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन को, ठीक है। तो इसलिए फ्लूइड रिटेंशन के कारण एडिमा भी होता है। तो ये ध्यान रखना है कि प्रेगनेंसी के दौरान क्या होता है, फ्लूइड रुकता है, नॉर्मल है, हाइपरवोलेमिक स्टेट कहलाती है। 6.5 लीटर वाटर इसमें रिटेन होता है और फ्लूइड रिटेंशन के कारण थोड़ा एडिमा होगा। अगर वो लेग तक सीमित है, इसके अलावा वो नॉन पिटिंग है, तो वो क्या कहलाएगा दोस्तों, नॉर्मल कहलाएगा। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या कह रहा है ये कि अब उस क्लाइंट को क्या कहना चाहिए। एक फीमेल आई कह रही कि मेरे तो थोड़ी सी देखो पैर में सूजन सी आ रही है, वो तो वो थोड़ी बताएगी एडिमा है, तो आपने उसको देखा थोड़े बहुत उसका एडिमा है, तो आप उसको क्या, नर्स क्या कहेगी उसको देखो। अब आपको पहली चीज तो ये पता होना चाहिए था इस क्वेश्चन में, अगर आप ये क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हो कि फ्लूइड रिटेंशन इज नॉर्मल, अगर आपने यहां पर गड़बड़ कर दी ना, अब आपके दिमाग में फिर पूरा क्वेश्चन अलग बन जाता। आपके दिमाग में क्या बनता कि फ्लूइड रिटेंशन हो गया, एबनॉर्मलिटी हो गई, तो अब एबनॉर्मलिटी है तो उसको ट्रीट करो, तो आप उस पूरे क्वेश्चन को गलत करते हैं। पहला, decrease the fluid volume, decrease the fluid volume. मैंने कहा नॉर्मल है भाई, क्या है, नॉर्मल है, और नॉर्मल के अंदर हम कोई भी चीज कम नहीं करेंगे। अगर फ्लूइड इंटेक को कम कर दिया तो उसके अंदर जब प्रेगनेंसी नॉर्मल रूप से वाटर को क्या कर रही है, रिटेन कर रही है, अगर फ्लूइड को रोक दिया तो फिर वाटर की क्या आ जाएगी, कमी आ जाएगी, ठीक है। इसलिए फ्लूइड इंटेक क्या रखते हैं दोस्तों, नॉर्मल रखते हैं। देखो एक नॉर्मल वर्ड इस क्वेश्चन में पूरा काम करेगा। दूसरा, maintain a low sodium diet. नहीं भैया, लो सोडियम डाइट नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान वैसे ही वाटर ज्यादा बढ़ गया और वाटर ज्यादा बढ़ने के कारण ज्यादा वाटर हो गया और सोडियम उतना ही है, तो सोडियम की क्या आ जाती है, वैसे ही कमी आ जाती है थोड़ी बहुत। इसको हम बोलते हैं डाइल्यूशनल हाइपोनेट्रीमिया, मतलब कि पानी की अमाउंट वैसे कम नहीं है सोडियम, लेकिन पानी की अमाउंट ज्यादा होने के कारण अगर हम फिर निकालते हैं तो सोडियम क्या मिलता है हमें, कम मिलता है। इसे हम डाइल्यूशनल हाइपोनेट्रीमिया बोलते हैं। लेकिन इसके कारण पहले से सोडियम हमारे लिए कम है क्योंकि डाइल्यूशनल के रूप में कम है, पानी ज्यादा है, वाटर का रिटेंशन ज्यादा हुआ है, ठीक है। तो लो सोडियम डाइट नहीं देंगे हम, कभी भी ध्यान रखना, नॉर्मल सोडियम डाइट देंगे। क्यों? उसको सोडियम चाहिए, अगर आपने और कम दिया तो फिर दिक्कत हो जाएगी। नॉर्मल सोडियम डाइट, फिर सोडियम की कमी आ जाएगी बॉडी के अंदर, और फिर सोडियम के जो सिम्टम है वो वैसे भी खतरनाक होते हैं, आपको सबको पता ही है। तो नॉर्मल सोडियम डाइट देंगे, लो नहीं देंगे। इसके बाद next, ask the health care provider, sorry, ask the health care provider, ask the doctor for a diuretic. Diuretic क्यों देंगे भाई? मैंने कहा कि नॉर्मल है और डायूरेटिक एक ड्रग होती है, ड्रग देने की क्या जरूरत है? नॉर्मली जब वो है तो उसको ड्रग क्यों देंगे हम? तो डायूरेटिक की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, नॉर्मल फ्लूइड रिटेंशन के अंदर हमें जरूरत नहीं पड़ती है। तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। नेक्स्ट क्या है, एडिमा लोअर एक्सट्रीमिटीज के अंदर नॉर्मल है, उसको कहना कि बिल्कुल ठीक है, आपको कोई दवाई ववाई लेने की जरूरत नहीं है, आप बस एक काम कर लिया करो कि अपनी लोअर एक्सट्रीमिटीज को क्या कर लिया करो, एलिवेट किया करो, अपने जो पैर है उनके नीचे दो तकिए लगा के सोया करो। उससे क्या होगा कि जो वाटर का जो बैक जो वाटर जो हार्ट तक पहुंचेगा या फिर जो पूरा ब्लड जो पहुंचेगा उसके अमाउंट क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, और नीचे जो फ्लूइड जा रहा है वो कम हो जाएगा, तो आपकी एडिमा अपने आप क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये वैसे भी नॉर्मल है। तो एलिवेट करना है सिर्फ लोअर एक्सट्रीमिटीज को, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। फ्लूइड लेते रहो, बढ़िया फ्लूइड लो, नॉर्मल फ्लूइड लो, लो सोडियम डाइट नहीं, नॉर्मल सोडियम डाइट लो, ठीक है। कोई दवाई ववाई की आपको जरूरत नहीं है इस चीज के लिए, बस आप तो एक काम करना, अपनी एक्सट्रीमिटीज को एलिवेट करना। आपको हमेशा इसका याद ही रखना है, ये कभी भी एडिमा होती है तो एक नर्सिंग का ये इंटरवेंशन, नर्सिंग इंटरवेंशन हर क्वेश्चन में आपको यही करना पड़ता है, एलिवेट द लोअर एक्सट्रीमिटीज आपको करना पड़ता है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया है सोल्व। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? A nurse is assessing the apical and radial pulses, ठीक है, दो पल्सेज कर रही है, एक कर रही है एपिकल और दूसरी कर रही है रेडियल। एक ऐसी पल्स जो सिर्फ स्टेथोस्कोप से सुनी जाती है, क्या आएगा दोस्तों? ध्यान रखना, एपिकल पल्स कहां से सुनते हैं? एपेक्स से सुनते हैं, एपेक्स ऑफ हार्ट, हार्ट से सुनते हैं, ठीक है। किसका यूज करके सुनते हैं? स्टेथोस्कोप का यूज करके सुनते हैं। दूसरी बात, कहां सुनते हैं? तो fourth and fifth intercostal space की मिड क्लेविकुलर लाइन, रट लिया होगा अभी तक, रट रहे होगे इसको, चलो एक बार और देख लेते हैं। इंटरकोस्टल स्पेस का मतलब क्या हो गया कि जो दो रिब्स है उनके बीच में जो स्पेस है दैट इज इंटरकोस्टल स्पेस। तो फोर्थ और जो फिफ्थ जो इंटरकोस्टल स्पेस है, जैसे पहली रिब्स तो इसके दूसरे के बीच में फर्स्ट इंटरकोस्टल स्पेस, ये दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी और ये पांचवी। तो चौथी और पांचवी रिब्स के बीच में, ठीक है, ये पहली रिब्स मान लो, ये दूसरी, ये तीसरी, ये चौथी और पांचवी। तो चौथी और जो पांचवी जो रिब्स है उनके बीच में जो स्पेस होगा उसे हम क्या बोलेंगे? इंटर, मतलब कि दो के बीच में, इंटरनेशनल दो देशों के बीच में, इंटरकोस्टल दो कोस्टल के बीच में या दो रिब्स के बीच में, इंटरकोस्टल स्पेस के मतलब जगह। यहां पर ये तो सोल्व हो गया होगा आप आईसीएस। तो इंटरकोस्टल स्पेस कहां होता है? दो रिब्स के बीच में। कौन कौन सी रिब्स दे रखी है? फोर्थ और फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस दे रखा है, यहां पर सुन सकते हैं। लेकिन यहां पर भी कहा मिड क्लेविकुलर लाइन, यहां पर भी कहा mid clavicular line, mid clavicular line जैसे ये मान लो मरीज है आपका, ठीक है, और इसकी यहां पर ये क्या है? क्लेविकल है, और क्लेविकल से आप सीधे क्या खींचोगे, बिल्कुल बीच में एक लाइन खींचोगे, फिर यहां पर आप फोर्थ और फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस देखोगे, जहां पर वो जगह होगी वहां पर आप क्या लगाओगे, स्टेथोस्कोप का डायफ्राम लगाओगे, ठीक है। जैसे मान लो मेरा, मान लो आप, ठीक है, मैं ये लेफ्ट साइड, अब कहीं आपको वीडियो में उल्टा नहीं दिख रहा हो, ठीक है, ये लेफ्ट साइड है, इसके बीच में ये क्लेविकल बोन है, क्लेविकल बोन के बिल्कुल बीच में जो लाइन होगी मिड क्लेविकल हो जाएगा। तो मिड क्लेविकल से बिल्कुल सीधे एक लाइन खींचेंगे, क्लेविकल के बिल्कुल मिडिल, क्लेविकल बोन है उसके बिल्कुल बीच में क्या हो जाएगा, मिड क्लेविकल, उससे बिल्कुल सीधा हम आएंगे नीचे की साइड आके कहां तक आएंगे हम, जहां पर हमारा फोर्थ और फिफ्थ जो इंटरकोस्टल स्पेस है वहां पे, वहां पर हम स्टेथोस्कोप को लगाएंगे। लगाने के बाद हम उस हार्ट बीट को सुनेंगे, क्या कहलाएगी दोस्तों, एपिकल पल्स कहलाएगी। रेडियल पल्स तो आपको बताने की जरूरत है ही नहीं, ठीक है। ये जो अंगूठे की साइड जो ये पल्स आती है जो आपकी क्या कहलाती है, रेडियल पल्स आती है। इधर की साइड जो होती है दैट इज अल्नर पल्स, ठीक है। रेडियल जो होती है वो सबसे इजी होती है सुनने के अंदर, सबसे ज्यादा यूज भी कौन सी की जाती है, रेडियल पल्स ही की जाती है। तो ये दोनों चीजें आपको समझ में आ गई होगी कि एपिकल पल्स या रेडियल पल्स। इनसे क्वेश्चन भी आता है। एक क्वेश्चन आता है पल्स डेफिसिट, पल्स डेफिसिट क्या होता है दोस्तों? एक्चुअली में क्या है कि यहाँ की जो पल्स है, मतलब जो एपिकल जो पल्स है और रेडियल पल्स, ये बिल्कुल समान होनी चाहिए, बिल्कुल नॉर्मल होनी चाहिए। लेकिन अगर इनके बीच में कोई डिफरेंस आता है तो उसे पल्स डेफिसिट कहते हैं। Difference between apical and, apical and radial pulse, radial pulse is known as pulse deficit, is known as pulse deficit. तो एक चीज भी ध्यान रखना, और आपको जानकर अचंभा होगा, पल्स डेफिसिट ऐसे नहीं है कि पहले आपने यहाँ की देखी फिर आपकी यहाँ देखी, ज्यादातर मतलब होना ऐसा ही चाहिए कि पल्स डेफिसिट देखने के लिए दो ऑब्जर्वर होने चाहिए। एक ऑब्जर्वर उसी टाइम पर क्या देखेगा, एपिकल पल्स को ऑब्जर्व करेगा स्टेथोस्कोप से, और दूसरा आप रेडियल पल्स को देखेगा, ठीक है, पाल्पेशन के द्वारा। तो दोनों एक साथ देखे जाएंगे। फिर वो कहेगा कि भाई मेरी जो वो एग्जाम्पल के रूप में मान लो, वो कह रहा है कि मेरी तो 90 आ रही है एपिकल पल्स से, फिर वो कह रहा है यार आपकी 90 आ रही है, मेरी तो 70 आ रही है, मैंने यहां से देखा तो मेरी 70 आ रही है। दूसरा वाला कह रहा है मैंने यहां से देखा यार मेरे को तो 90 दिख रही है। अब इसकी पल्स 90 आई, इसकी पल्स कितनी आई, 70 आई, आनी चाहिए कितनी बराबर। पल्स प्रेशर नॉर्मल कितना होता है, जीरो होता है, ठीक है, sorry pulse deficit, pulse deficit normal कितना होता है, जीरो होता है। लेकिन यहां पर पल्स डेफिसिट कितना आ रहा है, 20 आ रहा है। देखो 90 में से 70 निकाल देंगे, 20 कह देंगे कि उस पेशेंट के अंदर पल्स डेफिसिट कितना आ रहा है दोस्तों, 20 आ रहा है। तो पल्स, पल्स का मतलब पल्स हो गई इन दोनों पल्स का, डेफिसिट का मतलब कमी हो गई, तो मतलब यहां से यहां तक पल्स पहुंचने में पल्स क्या हो गई, कम हो गई, क्या कहलाएगा, पल्स डेफिसिट। अभी भूलना मत, क्यों, क्योंकि इसमें दो कंफ्यूजन हो जाता है, एक बार पल्स प्रेशर आ जाता है, एक पल्स डेफिसिट आ जाता है, और आप उसमें क्या हो जाते हो, कंफ्यूज हो जाते हो। तो आपको सबको सीधा समझना है, पल्स, पल्स का मतलब पल्स और डेफिसिट मतलब कम, तो पल्स कम हो गई कहां तक, एपेक्स से लेकर कहां तक, रेडिकल, तो क्या कहलाती है, रेडियल तक, तो क्या कहलाती है, पल्स डेफिसिट कहलाती है। तो एपिकल पल्स और रेडियल पल्स के बीच में जो डिफरेंस होता है that is known as pulse deficit. एक क्वेश्चन आता है पल्स प्रेशर, ये तो बिल्कुल सिंपल है। पल्स प्रेशर, प्रेशर का मतलब अब यहां पर सीधा ले लो ब्लड प्रेशर, ठीक है। तो systolic blood pressure, systolic blood pressure, systolic blood pressure minus diastolic blood pressure, diastolic blood pressure is known as pulse pressure. हम जानते हैं कि 120 में से हम 80 घटाते हैं तो कितने आते हैं, 40 आते हैं। तो पल्स प्रेशर कितना होना चाहिए दोस्तों, 40 होना चाहिए। यही क्या कहलाता है पल्स प्रेशर। 120 बाई 80 आप नॉर्मल मतलब एक मानते हो, ठीक है, एवरेज माना जाता है, रेंज नहीं बता रहा मैं। एवरेज जो होता है वो 120 बाई 80 एम एम ऑफ एच जी होता है। तो 120 सिस्टोलिक में से आप डायस्टोलिक को घटा दो, 120 में से 80 को घटाओगे तो कितने बचेंगे दोस्तों, 40 बचेंगे। तो 40 आपका क्या आ जाएगा दोस्तों, पल्स प्रेशर आ जाएगा। तो आप कंफ्यूज मत होना, वो आपको डेफिनेशन देगा कि पल्स डेफिसिट इज, और उसमें ये ऑप्शन 100% देगा कि difference between the systolic and diastolic blood pressure. तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अब हमारे क्वेश्चन पे आते हैं, ये हमारी बेसिक नॉलेज हो गई।
A nurse is assessing the apical and radial pulse of a postpartum client. पहली बात क्या आई, क्लाइंट हमारे पास कैसा है दोस्तों, पोस्टपार्टम है, ठीक है, लेबर के बाद क्लाइंट है। Three hours after the birth of her second child, उसका दूसरा बच्चा हुआ है, उसके तीन घंटे बाद की बात है ये। वो which clinical finding does the nurse expect, ऐसे क्लाइंट के अंदर क्या होगा, तो मैं आपको पहले ही बता देता हूं। ऐसे क्लाइंट के अंदर क्या होता है दोस्तों कि ब्लड वॉल्यूम क्या हो जाता है, ब्लड वॉल्यूम कम हो जाता है, ठीक है, क्योंकि थोड़ा बहुत 500 एमएल तक वेजाइनल डिलीवरी में नॉर्मल होता है, आपको सबको पता ही है। तो ब्लड वॉल्यूम क्या हो जाता है दोस्तों, कम हो जाता है, जिसके कारण ऐसे क्लाइंट के अंदर हमेशा ध्यान रखना कि जो हार्ट रेट जो होती है ना वो भी क्या मिलती है, डिक्रीज मिलती है। लगभग कितने दिन के लिए, टेन डेज के लिए। टेन डेज के लिए हार्ट रेट क्या हो जाती है दोस्तों, कम हो जाती है। रीजन क्या है, ब्लड वॉल्यूम का लॉस होना। तो ब्लड वॉल्यूम की लॉस होने के कारण ज्यादातर क्या होता है, हार्ट रेट कम मिलती है। देखो अब ये मत कहना कि इन दोनों में कैसा संबंध है, ये संबंध हो या नहीं हो, लेकिन होता ऐसा ही है कि ब्लड वॉल्यूम भी कम होगा और हार्ट रेट भी क्या होती है साथ में दोस्तों, कम हो जाती है। कितने दिन के लिए कम होती है, टेन डेज के लिए क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो वो क्या कहलाता है, वो नॉर्मल कहलाता है। वो क्या कहलाता है, नॉर्मल कहलाता है ये। तो ब्रेडिकार्डिया कह सकते हैं कि ब्रेडिकार्डिया कंडीशन आती है, लेकिन नॉर्मल फिजियोलॉजिकल ब्रेडिकार्डिया होता है, वो नॉर्मल होता है, ठीक है। After the birth of second child, अब देखो सबसे पहले थ्री डी पल्स, कि पल्स आपको क्या दिखाई देगी दोस्तों, वीक दिखाई देगी। कैसी पल्स दिखाई देगी, वीक दिखाई देगी, बिल्कुल गलत है। वीक पल्स जो थ्री डी जो पल्स होती है ना, देखो पल्स को जब हम नापते हैं ना तो हम पल्स का क्या देखते हैं दोस्तों, वॉल्यूम देखते हैं कि इसमें कितनी अमाउंट है। अगर बिल्कुल एब्सेंट है ना, एक तो क्या होगी, बिल्कुल एब्सेंट होगी, एक थोड़ी थोड़ी हमको दिखाई देगी कि हाँ थोड़ी सी हमें सुन रही है, थ्री डी, वो थ्री डी कहलाएगी, ठीक है। फिर उसके बाद थोड़ी सी हमें दिखाई देती है वो बिल्कुल मतलब न ज्यादा खराब न ज्यादा बढ़िया, तो वो क्या कहलाएगी, नॉर्मल कहलाएगी। फिर थोड़ी सी ज्यादा हाई वॉल्यूम होती है, और फिर सबसे ज्यादा हाई वॉल्यूम पल्स, और फिर सबसे ज्यादा जो होती है जो बहुत फास्ट ऐसे लगेगी कि जैसे जो पल्स है ना वो फटने वाली है हमारी, तो वो क्या कहलाती है, जैसे हमारी जो आर्टरी है वो क्या है, फटने वाली है, वो कहलाती है बाउंडिंग। ऐसे हम एक लेवल लेते हैं, मतलब बिल्कुल आपने फील किया, बिल्कुल नहीं फील हुआ, एब्सेंट हुआ, जीरो नंबर दे दोगे। थोड़ा बिल्कुल हल्का हल्का सा हो रहा है आपको, थ्री डी सा, ठीक है, थ्री डी की तरह धागेदार बिल्कुल कमजोर सी फील हो रही है, प्लस वन, ठीक है, न ज्यादा हो रही है न नॉर्मल हो रही है, कितने पॉइंट दोगे, प्लस टू दोगे। हाई वॉल्यूम थोड़ी सी आपको दिख रही है कि यार भरी भरी सी है, मतलब फुलनेस दिखाई दे रही है आपको, प्लस थ्री दोगे। ऐसी लगे कि बस फटने ही वाली है, बहुत ज्यादा वॉल्यूम अगर आपको दिखाई देगा कि इसमें तो ब्लड बहुत ज्यादा भरा हुआ है, कैसे कहलाती है, बाउंडिंग पल्स कहलाती है। कैसे कहलाती है, बाउंडिंग पल्स कहलाती है, ठीक है। अब देखो थ्री डी पल्स कब आती है दोस्तों, थ्री डी पल्स जब आती है तो बहुत ज्यादा ब्लड लॉस हो जाए, और बहुत ज्यादा अगर ब्लड लॉस होगा मतलब क्या, तो हाइपोटेंशन हो, ठीक है, सीवियर हाइपोटेंशन की कंडीशन हो जाए कि ब्लड का प्रेशर बिल्कुल गिर जाए, या पीपीएच के अंदर पोस्टपार्टम हेमरेज के अंदर अगर क्लाइंट को पोस्टपार्टम हेमरेज है ना, लेकिन हमें यहां पर कहीं भी मेंशन नहीं कर रखा, पोस्टपार्टम क्लाइंट जो जरूर कह रखा है लेकिन पोस्टपार्टम हेमरेज नहीं कर रखा। और पोस्टपार्टम हेमरेज किसे कहते हैं कि नॉर्मल वेजाइनल डिलीवरी में अगर 500 एमएल से ज्यादा ब्लड लॉस हो जाए, सर्वाइकल जो सिजेरियन जो सेक्शन है उसके अंदर एक हजार एमएल से ज्यादा ब्लड का लॉस हो जाए और हिस्टेरेक्टोमी में पंद्रह सौ एमएल का ज्यादा लॉस हो जाए अगर डिलीवरी के बाद हुई है तो हिस्टेरेक्टोमी, ठीक है, तो उससे ज्यादा हो जाए तो वो पीपीएच। उसके कारण क्या होता है, जब इतना ज्यादा ब्लड लॉस हो जाता है तो क्या होता है कि ब्लड का वॉल्यूम कम होगा और उस ब्लड के वॉल्यूम के कम होने के कारण हमें थोड़ा सी पल्स क्या दिखाई देती है, थ्री डी दिखाई देती है। तो थ्री डी पल्स तो किसमें दिखाई देती है दोस्तों, पीपीएच में दिखाई देती है। किसमें दिखाई देती है, पीपीएच में दिखाई देती है। जबकि नॉर्मल में क्या दिखाई देती है, अगर मान लो पीपीएच नहीं हुआ और नॉर्मल डिलीवरी हुई है तो पीपीएच हमें नॉर्मल पल्स दिखाई देगी, लेकिन बस उसकी क्या होगी, उसकी जो, जो इंटेंसिटी है वो क्या होगी, थोड़ी कम होगी। मतलब कि ऐसे मान लो कि जो नॉर्मल जो पल्स जो रेट जो होती है ना, पल्स रेट वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, पल्स की रेट कम हो जाती है, ठीक है। रेट हम पढ़ते हैं, रिदम पढ़ते हैं, हम क्या पढ़ते हैं, वॉल्यूम पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसकी रेट क्या हो जाती है, कम हो जाती है, लेकिन वॉल्यूम पे कोई फर्क नहीं पड़ता और वॉल्यूम पे कोई फर्क नहीं पड़ता है उसमें। दूसरा स्लो हार्ट रेट, हाँ अभी हमने पढ़ा है कि हार्ट रेट क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है। हमने अभी पढ़ा है कि हार्ट रेट क्या हो जाती है दोस्तों, कम हो जाती है लगभग दस दिन के लिए। तो अभी तक ये हमारा ऑप्शन बिल्कुल हमारे लिए क्या आ रहा है, सही आ रहा है कि हार्ट रेट क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है। Next bounding pulse, bounding pulse कैसे होगी, बाउंडिंग पल्स तो किसी भी हालत में नहीं होगी, इस ऑप्शन को तो आप वैसे भी आउट कर सकते हो। बाउंडिंग का मतलब क्या होता है कि ब्लड का वॉल्यूम बढ़ना, भाई पीपीएच हुआ, ब्लड का लॉस शुरू है, ब्लड का वॉल्यूम बढ़ेगा थोड़ी, ब्लड का वॉल्यूम कभी भी नहीं बढ़ेगा। बाउंडिंग पल्स किसमें देखने को मिलती है दोस्तों, बाउंडिंग पल्स जो देखने को मिलती है ना वो हाइपरटेंशन में देखने को मिलती है। किसमें देखने को मिलती है, हाइपरटेंशन। अगर क्लाइंट को हाइपरटेंशन है ना तब उसको क्या होगी, बाउंडिंग पल्स देखने को मिलेगी। नेक्स्ट है इररेगुलर हार्ट बीट, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, एरिथमिया या डिसरिथमिया भी बोलते हैं, ठीक है। एरिथमिया की कंडीशन जो है वो कभी भी प्रेगनेंसी के कारण नहीं आती है, वो कारण एरिथमिया तभी आता है दोस्तों जब कब कौन सी कंडीशन होती है, एरिथमिया की कंडीशन तभी देखने को मिलती है जब हार्ट क्या हो जाता है, कॉम्प्रोमाइज हो जाता है, हार्ट के अंदर कोई प्रॉब्लम हो जाएगी तभी एरिथमिया या डिसरिथमिया देखने को मिलता है। तो नॉर्मल में नहीं हो सकता। तो हार्ट अगर कॉम्प्रोमाइज हो, आपको सब चीजों को रीजन पता होना चाहिए कि भाई थ्री डी पल्स क्यों नहीं आई, क्योंकि थ्री डी पल्स पीपीएच में होती है, नॉर्मल में नहीं होती। स्लो हार्ट बीट हाँ होती है, ठीक है। बाउंडिंग पल्स क्यों नहीं होती, क्योंकि ब्लड का लॉस हुआ है ना कि ब्लड बढ़ा है, हाइपरटेंशन में होती है। इरेगुलर हार्ट बीट किसमें होती है, हार्ट जब कॉम्प्रोमाइज होता है तब होती है, ठीक है। ये लेवल भी याद, याद रख लेना, वैसे इतना टफ क्वेश्चन पूछा नहीं जाएगा कि किसमें कितना होता है, लेकिन फिर भी आपको अगर याद रहे तो इतना सिंपल ही है ये। पहले एब्सेंट है, फिर थोड़ी सी फील हो रही है, फिर नॉर्मल फील हो रही है, फिर थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ा हुआ मिल रहा है, फिर बाउंडिंग पल्स दिखाई दे रही है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा that will be कि हार्ट रेट क्या होती है, नॉर्मल रूप से थोड़ी सी क्या हो जाती है, कम हो जाती है, लेकिन नॉर्मल रेंज में रहती है, ठीक है, रेंज नॉर्मल ही रहती है, इसलिए वो क्या नहीं है, इरेगुलर नहीं है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा slow heart beat. Normal heart rate होती कितनी है ये भी देख लो, नॉर्मल जो हार्ट रेट जो होती है दोस्तों वो ऐसे नहीं कि 72 होती है, आप हमेशा पढ़ते हो 72, ये बिल्कुल गलत है, ध्यान रखना हमेशा नॉर्मल हार्ट रेट 60 टू 100 होती है। अगर किसी की 60 है तो भी नॉर्मल है, ऐसे नहीं है कि 72 बोल दे इसका मतलब 71 एबनॉर्मल हो गई, ये नहीं है, ठीक है। दैट इज एवरेज, वो क्या है, एक एवरेज है, ठीक है। लेकिन रेंज हमारे को पता होनी चाहिए क्योंकि हम हॉस्पिटल में काम करते हैं, हमें पता होना चाहिए। ऐसे नहीं है कि सर इसके तो उतनी आ रही है, 65 आ रही है, एबनॉर्मल है, मैं तो 72 पढ़ के आया हूँ मैं तो, तो वो गलत है, ठीक है। तो हार्ट रेट 60 टू 100 होती है। अगर 60 से कम है हार्ट रेट तो that is known as bradycardia. क्या कहलाता है, ब्रेडिकार्डिया। और अगर 100 से ज्यादा है, 100 बीट्स पर मिनट, पूरा बोला करो आप भी, ठीक है, टैकीकार्डिया, टैकीकार्डिया। आप अगर ब्रेडी और टैकी में कंफ्यूज हो रहे हैं तो आप देखो इसको देखो, टी ऐसे लग रहा है ना जैसे ऐसे हो तो बढ़ा हुआ होता है ये, ठीक है। आप टी ऐसे भी लिख सकते हो, टैकीकार्डिया, तो आपको ऐसे समझ में आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको मिल गया कि हार्ट रेट क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है। इसके बाद हम देखते हैं next question. Next question, a nurse is caring for a primigravida, ठीक है, पहली बार जो लेडी प्रेग्नेंट हुई है क्या कहलाएगी, प्राइमी ग्रेविडा कहलाएगी, ठीक है। जो एक बार भी नहीं हुई क्या कहलाएगी, नली पैरा कहलाएगी आपकी, ठीक है। और जो दो तीन बार हुई है मल्टी पैरा कहलाएगी, सॉरी मल्टी ग्रेविडा कहलाएगी, मैंने पैरा बोल दिया शायद, प्राइमी ग्रेविडा कहलाएगी। जो एक बार भी नहीं हुई नेली ग्रेविडा कहलाएगी, ठीक है। और जो दो तीन बार हो गई है, दो से तीन बार हुई है, वो मल्टी ग्रेविडा कहलाएगी। और अगर तीन बार से ज्यादा हुई तो ग्रांड मल्टी ग्रेविडा कहलाएगी। अगर उसने 20 वीक की प्रेगनेंसी को क्रॉस कर लिया है तो पहली बार तो प्राइमी पैरा कहलाएगी, ठीक है। अगर दूसरी तीसरी बार कर लिया तो उसको क्या कहलाएंगे, मल्टी पैरा कहेंगे। एक बार भी नहीं किया तो नल-, नली पैरा कहेंगे, और अगर चार बार से ज्यादा कर लिया तो उसको ग्रांड मल्टी पैरा कहेंगे, ठीक है। आपको ये सब चीजें समझ में आ गई होंगी। ड्यूरिंग लेबर तो what does the nurse observe that indicate birth is about to take place. आप देख रहे हो कि पहली बार कोई लेडी है, फर्स्ट टाइम क्या हुई है, वो प्रेग्नेंट हुई थी, लेबर के अंदर है, आप लेबर में डॉक्टर के साथ खड़े हो और आपको पता लगाना है कि हाँ बस अब बच्चा की डिलीवरी होने ही वाली है, तो आपको कैसे पता लगेगा कि बेबी की क्या होने वाली है दोस्तों, डिलीवरी होने वाली है। तो देखते हैं इसको। पहले तो हम एक बार लेबर से ही रिलेटेड मैं आपको कुछ करवा देता हूं। लेबर की स्टेज, लेबर की स्टेज ऐसी नहीं है वो नहीं करवाऊंगा जो आप लोग सब पढ़ते रहते हो, थोड़ा सा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दूंगा। सबसे पहली चीज है pre labour stage. Pre labour stage मतलब कि लेबर स्टार्ट भी नहीं हुआ ना, उससे 2 टू 3 वीक बिफोर उसके अंदर सिम्टम्स आने लग जाते हैं। वीक्स बिफोर लेबर के स्टार्ट होने से पहले ऑनसेट ऑफ लेबर, उन्हें हम किस नाम से जानते हैं, प्री लेबर स्टेज के नाम से जानते हैं। बिफोर ऑनसेट ऑफ लेबर क्या कहलाता है, प्री लेबर स्टेज कहलाता है। फिर दूसरा दोस्तों इसके अंदर आता है ऑनसेट ऑफ लेबर। आपसे कोई फीमेल पूछ सकते हैं कि बताओ मुझे कि मेरा लेबर जब स्टार्ट होगा तो मेरे अंदर कौन-कौन से सिम्टम आएंगे, तो क्या कहलाएगा, ऑनसेट ऑफ लेबर कहलाएगा, ठीक है। फिर फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज जो आप भर भर के पढ़ते हो, अच्छी तरह से याद करते हो, वो थर्ड स्टेज, ठीक है। कुछ लोग फोर्थ स्टेज, और एक और याद रख लेना फोर्थ ट्राइमेस्टर किसको कहते हैं, ठीक है, ट्राइमेस्टर। अब देखो प्री लेबर स्टेज का मतलब कि लेबर के स्टार्ट होने से पहले कौन-कौन से साइन आते हैं। तो पहला तो जो साइन आता है that is lightning.
लाइटनिंग, इसे हम वेलकम साइन भी बोलते हैं, ठीक है। जब लेबर स्टार्ट भी नहीं होता उससे दो तीन वीक पहले क्या हो जाता है दोस्तों, लगभग 38 वीक के ऊपर लाइटनिंग हो जाती है, ठीक है। और लाइटनिंग का मतलब क्या होता है, लाइटनिंग मतलब होता है हल्का फील होना। तो क्या होता है कि जो बेबी जो होता है उसका जो हेड है that is descend down into pelvis, नीचे की तरफ आ जाता है। जब पहले क्या होती है, फंडल हाइट बढ़ती रहती है, तो फंडल हाइट बढ़ने के कारण जो, जो लंग्स जो होते हैं, हमके डायफ्राम जो होता है वो अपवर्ड्स क्या हो जाता है, शिफ्ट हो जाता है, थोड़ा सा ऊपर चला जाता है, जिससे जो फीमेल है उसको रेस्पिरेटरी और पीछे की साइड से गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स भी होती हैं, ठीक है। तो रेस्पिरेटरी और गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स फील होने के कारण ये फील होती है उसको प्रेगनेंसी के दौरान। अब जैसे ही लाइटनिंग होगी तो बेबी जाएगा नीचे, नीचे जाते ही डायफ्राम भी वापस नीचे आ जाएगा, तो जो फीमेल है उसको क्या फील होने लग जाएगा, लाइट फील होगा, अच्छा फील होने लग जाएगा। इसके कारण इसे लाइटनिंग भी कहते हैं, इसे हम वेलकम साइन भी कहते हैं। जब भी लाइटनिंग हो जाती है इसका मतलब ये है कि अब दो तीन सप्ताह में क्या होने वाली है, डिलीवरी होने वाली है, बेबी आने ही वाला है, तो we should be ready to welcome him और हर, ठीक है। उसको हमें वेलकम करने के लिए तैयार रहना चाहिए, इसे हम वेलकम साइन भी बोलते हैं। इसके बाद है सर्वाइकल राइपनिंग, ठीक है। लेबर से पहले कौन सा साइन आता है, सर्वाइकल राइपनिंग का साइन आता है। राइपनिंग का मतलब क्या होता है कि देखो सर्विक्स होता है डायलेट, और किसी भी चीज को अगर डायलेट करना है ना तो उसका सॉफ्ट होना जरूरी है। जैसे ये पे-, पेन है, अगर इसको आप कोशिश करोगे तो ये टूट जाएगा, लेकिन अगर ये सॉफ्ट होता तो ये टूटता नहीं, ये मुड़ जाता, ठीक है। ऐसे ही सर्विक्स है, अगर आपने सर्विक्स को बिना सॉफ्ट के डायलेट किया तो सर्विक्स क्या हो जाएगा, टीयर हो जाएगा, ब्रेक डाउन होगा सर्विक्स का, ब्लीडिंग होने लग जाएगी। लेकिन उससे दो से तीन वीक पहले ही सर्विक्स क्या होने लग जाता है, सॉफ्ट होने लग जाता है। मेन रिलैक्सिन हार्मोन ऐसा काम करवाता है और प्रोस्टाग्लैंडिन्स करवाते हैं, तो इसे हम किस नाम से जानते हैं, सर्वाइकल राइपनिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो सर्वाइकल राइपनिंग, एक आप याद रखना वर्ड फाल्सिंग, मतलब फाल्सिंग मतलब यहां पर मैं कह रहा हूं false labour pain, false labour pain. देखो ये तीनों वर्ड है ना मैंने ऐसे लिखे हैं ताकि आपको याद हो जाए। देखो राइपनिंग, फाल्सिंग और लाइटनिंग ये लेबर से पहले आते हैं। आपको हो सकता है कि वो कह दे कि which of the following is not a sign of onset of labour, और फिर इनमें से कोई एक दे दे, तो आपको पता होना चाहिए कि ऑनसेट ऑफ लेबर जब शुरू होता है ना उसके साइन नहीं है ये, लेबर के शुरू होने से दो से तीन वीक पहले ये साइन आ जाते हैं। कौन कौन से, लाइटनिंग आ जाता है, सर्वाइकल राइपनिंग आ जाता है, और क्या एक आ जाता है, फाल्सिंग मतलब फॉल्स लेबर पेन। तो फॉल्स लेबर पेन आपको पता ही होगा डल नेचर का होता है, ठीक है। इसके कारण सर्वाइकल डायलेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ता, सर्विक्स कभी भी इसके कारण फॉल्स लेबर पेन के कारण डायलेट नहीं होता है। इसके अलावा ये अगर हम इसको एनिमा दे क्लाइंट को तो उससे भी क्या हो जाता है, थोड़ा ट्रीट हो जाता है, ठीक हो जाता है। तो ये साइन क्या आते हैं, लेबर से पहले आते हैं, इन्हें हम प्री लेबर स्टेज के नाम से जानते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है ऑनसेट ऑफ लेबर। लेबर जब स्टार्ट होगा ना तब कौन कौन से साइन आएंगे, तो एक तो आएगा ट्रू लेबर पेन। क्या आएगा दोस्तों, ट्रू लेबर पेन आएगा, ट्रू लेबर पेन। और जब ट्रू लेबर पेन आता है वो किसके कारण होता है, कॉन्ट्रैक्शन के कारण होता है। तो आप यहां पर लिख भी सकते हो कॉन्ट्रैक्शन आने लग जाते हैं, कॉन्ट्रैक्शन। इसके अलावा क्या होता है, लेबर पेन होता है, सॉरी जब लेबर शुरू होता है तो आपको कैसे पता लगेगा कि लेबर शुरू हो गया, शोक के द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा, शोक के द्वारा। और एक क्या होता है, formation of bag of membrane. अगर किसी भी फीमेल के अंदर इनमें से कोई भी साइन आ गया तो आप उसको कह देना कि आप क्या हो, आप मतलब आपका लेबर क्या हो गया, स्टार्ट हो गया है। ट्रू लेबर पेन आ गया है। ट्रू लेबर पेन वो पेन होता है जिस पेन के कारण सर्विक्स क्या होता हो, डायलेट होता हो, जिसका जो नेचर जो हो वो इंटेंस नेचर होता हो, जो एनिमा से ट्रीट नहीं हो पाता हो, बिल्कुल रिदमेटिक पेन होता हो, ठीक है, वो ट्रू लेबर पेन होता है। कॉन्ट्रैक्शन आने लग जाते हैं तो समझ जाना कि ऑनसेट ऑफ लेबर हो गया है। कॉन्ट्रैक्शन के कारण भी क्या होगा, सर्विक्स डायलेशन हो। सो क्या होता है, सो का मतलब ये होता है कि जो सर्वाइकल जो, जो म्यूकस है वो ब्लड के साथ मिक्स हो जाता है और फिर बाहर आ जाता है, उसे हम सो कहते हैं। कभी अच्छी डिटेल में और बताऊंगा कि होता क्यों ऐसा। फिर है बैग ऑफ मेम्ब्रेन। तो बैग ऑफ मेम्ब्रेन आपको पता ही है कि जो क्या होता है कि जब बेबी नीचे की साइड आता है तो दो उसका एक बैग बन जाता है, एक बैग बाहर की तरफ आ जाता है हल्का सा, जिसे हम किस नाम से जानते हैं, फोर वाटर के नाम से। एक पीछे की तरफ रहता है जिसे हम किस नाम से जानते हैं, हाइंड वाटर के नाम से जानते हैं। ऐसे बैग बन जाता है, देखो ऐसे बन जाता है, ठीक है। तो ये वाला जो यहाँ पर जो एमनियोटिक फ्लूइड भरा रहता है इसे हम फोर वाटर बोलते हैं, और जो पीछे की साइड भरा रहता है ये हाइंड वाटर। तो अगर ये बन गया ना, अगर फीमेल कह रही कि ऐसा दिखाई दे रहा है तो वो भी पक्का है कि उसका लेबर क्या हो गया, स्टार्ट हो गया है। फर्स्ट स्टेज, अब इनको मैं थोड़ा डिटेल में नहीं बताऊंगा, सिर्फ इतना समझो कि फर्स्ट स्टेज में क्या होता है, सर्वाइकल डायलेशन होता है। सेकंड स्टेज के अंदर क्या होता है दोस्तों, बेबी की डिलीवरी होती है। थर्ड स्टेज के अंदर प्लासेंटा की डिलीवरी होती है। फोर्थ स्टेज गोल्डन स्टेज है या ऑब्जर्वेशनल स्टेज है, इसके अंदर कुछ नहीं होता, सिर्फ हम ऑब्जर्वेशन करेंगे। और परप्यूरा को हम फोर्थ ट्राइमेस्टर कहते हैं, ठीक है। परप्यूरियम जो पीरियड है उसको हम किस नाम से जानते हैं, फोर्थ ट्राइमेस्टर के नाम से जानते हैं। फर्स्ट स्टेज प्राइमरी ग्रेविडा में बारह घंटे की होती है, जो मल्टी पैरा होती है उसमें छह घंटे की होती है। सेकंड स्टेज प्राइमरी पैरा में दो घंटे की होती है, मल्टी पैरा के अंदर आधे घंटे की होती है। थर्ड स्टेज दोनों में पंद्रह मिनट की होती है, लेकिन तीस मिनट तक फिर भी नॉर्मल होता है। अगर तीस मिनट तक प्लासेंटा नहीं आए तो रिटेन्ड प्लासेंटा कहलाएगा। फोर्थ स्टेज एक घंटे की होती है और ऑब्जर्वेशन स्टेज होती है, और ये जो होती है ये सिक्स वीक का होता है, अगर डेज में पूछे तो फोर्टी टू डेज का होता है, ठीक है। ये बहुत सारी इंफॉर्मेशन हो गई आपके लिए, काफी है। अभी क्या कह रहा है कि हमें कैसे पता लगेगा कि बर्थ होने वाला है, ठीक है। एक बात बताओ कि अब बर्थ जब होता है तो आपको कैसे पता लगेगा कि बर्थ होने वाला है? इसका मतलब आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी ऐसा मूवमेंट है जिसके बाद में क्या होने वाली है, वो बेबी की डिलीवरी होने वाली है, तभी तो आपको पता लगेगा कि बेबी का बर्थ होने वाला है। तो देखते हैं एक बार थोड़ा सा जल्दी से आपको मैं बता देता हूं मैकेनिज्म ऑफ लेबर के बारे में। मैकेनिज्म ऑफ लेबर, ठीक है। आप दस क्वेश्चन तो कर रहे हैं लेकिन आपको बहुत सारी चीजें इसके साथ में हो रही हैं, तो आप ये मत सोचना कि मेरे दस ही क्वेश्चन हुए, मेरे टाइम वेस्ट हो गया। आपको उसके साथ में बहुत सारी चीजें आपको हो जाएंगी। जब आपके तीन सौ क्वेश्चन होंगे और आपको सारा डाटा आपके पास होगा तो आप खुद सोचोगे कि हाँ मैंने बहुत चीजें सीख ली हैं इससे। मैकेनिज्म ऑफ लेबर में सबसे पहला क्या होता है दोस्तों, इंगेजमेंट होता है। इंगेजमेंट, ठीक है। इंगेजमेंट के बाद एक ऐसा मूवमेंट है जो चलता ही रहता है। लोग अगर बीच में लिखते हैं तो बिल्कुल गलत लिखते हैं, वो डिसेंट, ठीक है। बेबी नीचे की तरफ तो आता ही रहेगा, तभी तो बेबी बाहर आएगा। कहीं बीच में लिख देते हैं इंगेजमेंट के बाद डिसेंट होता है, मतलब एक बार ही थोड़ी होता है। डिसेंट इज कंटिन्यूअस प्रोसेस, वो होती ही रहती है, बेबी नीचे की तरफ आता ही रहता है, ठीक है। तो इंगेजमेंट हो गया। इंगेजमेंट के बाद क्या करता है, बेबी का फ्लेक्शन होता है। अभी मैं अच्छी तरह डिटेल में और समझाऊंगा क्योंकि अभी हमने इस क्वेश्चन में काफी चीजें बात कर ली है, इसलिए इसमें हम इतना नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। जैसे ही फ्लेक्शन हुआ, फ्लेक्शन के बाद में क्या होता है, बेबी इंटरनल रोटेशन करता है।
Internal rotation. Internal rotation के बाद में क्या होता है दोस्तों, जो बेबी होता है उसका क्राउनिंग होती है। क्या होता है? क्राउनिंग। और क्राउनिंग के बाद में क्या होता है, जो बेबी जो होता है उसका बर्थ होता है, birth by extension, birth by extension. Baby का बर्थ आपसे पूछ सकता है कि कौन सी मूवमेंट के द्वारा होता है, तो एक्सटेंशन के द्वारा बर्थ बेबी का क्या होता है, मूवमेंट होता है। वैसे हमारा काम यहीं तक है इस क्वेश्चन में, लेकिन मैं फिर भी आपको आगे बता देता हूं, ठीक है। क्राउनिंग हो गई, एक्सटेंशन हो गया, एक्सटेंशन के बाद में होगा रेस्टिट्यूशन, रेस्टिट्यूशन, और रेस्टिट्यूशन के बाद में होगा external rotation, external, external rotation. और एक्सटर्नल रोटेशन के बाद में क्या होता है, जो लेटरल फ्लेक्शन के द्वारा बेबी का जो ट्रंक है और शोल्डर इनकी डिलीवरी करवा दी जाती है, ठीक है। ये मोमेंट होते हैं, कभी इनके बारे में और अच्छे से मैं आपको बिल्कुल समझाऊंगा कि हो कैसे रहे हैं। अभी सिर्फ आप इतना समझो, मतलब हमें यह समझना है कि यहाँ पर बेबी का क्या हो रहा है, बर्थ हो रहा है। बेबी का बर्थ हम एक्सटेंशन के द्वारा करते हैं, ठीक है। एक चीज और लिख लो, हो सकता है कभी पूछ ही ले, इस, इसको हम एक मैन्यूवर के नाम से भी जानते हैं, इसको हम, इसको हम बोलते हैं region, R I T Z E N. जो एक्सटेंशन है ना, इसे हम रीजन के नाम से भी जानते हैं। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि, कि बेबी के जो हेड की जो डिलीवरी होती है ना, वो कौन से मैन्यूवर के द्वारा होती है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, रीजन मैन्यूवर बोलते हैं। रीजन मतलब क्या है कि हम बेबी के हेड को क्या करते हैं, यहां से पकड़ते हैं और एक हाथ से यहां सपोर्ट रखते हैं और थोड़ा सा एक्सटेंशन करके हम क्या करते हैं, बाहर की तरफ लाते हैं। तो इसे हम किस नाम से जानते हैं, क्या तो हम एक्सटेंशन बोलेंगे, ये इस टेक्निक को रीजन ने बताया था, तो इसे हम रीजन मैन्यूवर भी बोलते हैं। अब हमें कब पता लगेगा बेबी का बर्थ हो रहा है? भाई हमें इससे पहले की जस्ट प्रोसेस अगर हमें पता लग जाए कि भाई बेबी का जो बर्थ हो रहा है उससे पहले ही अगर हमें प्रोसेस पता लग जाए दोस्तों, तो आप बता दोगे कि हाँ डिलीवरी होने वाली है। वो कह रहा है कि डिलीवरी कब होने वाली है ये पता लगाओ। अब इसमें तो डिलीवरी हो ही गई एक्सटेंशन के द्वारा, लेकिन हमें उससे जस्ट पहले का पता लग जाए तो हम कह देंगे हाँ इसके बाद में क्या होगी, डिलीवरी होगी। या आप सिंपल वर्डों में कहो तो ये कह सकते हो कि क्राउनिंग के बाद क्या होती है, डिलीवरी होती है। अब आपको अगर क्राउनिंग समझ में आ गई तो इसका मतलब आप, तो क्राउनिंग में क्या होता है कि जो फीटल जो हेड है वो पेरिनियम को क्या करता है, बल्ज करता है, पेरिनियम को बाहर की तरफ निकालता है, क्योंकि वो बाहर आ रहा है। तो बाहर जब आता है तो जो पेल्विक फ्लोर की जो मसल्स है ना, उनके ऊपर क्या पड़ता है, प्रेशर पड़ता है, उनके ऊपर क्या पड़ता है, प्रेशर पड़ता है। तो अगर आपको ये पता लग जाए कि हाँ भाई फीटल हेड दिखाई दे रहा है और वो वापस नहीं जा रहा कॉन्ट्रेक्शन के साथ में, देखो वापस नहीं जाता है, ठीक है। क्राउनिंग में और बाकी में अंतर यही है, बाकी में एक बार हेड वाला दिखाई भी देगा तो वापस अंदर चला जाता है, कॉन्ट्रैक्शन आएगा तो बाहर आएगा थोड़ा सा रिलैक्सेशन के बाद अंदर, लेकिन क्राउनिंग हो गई, एक बार हेड बाहर आ गया तो फिर वापस अंदर नहीं जाता। और वो हेड क्या कोज करता है दोस्तों, प्रेशर कोज करता है। इसीलिए उसके बाद में हम क्या करते हैं, एपिजिटोमी करते हैं, ताकि वो उस पेरिनियम को क्या नहीं कर दे, टीयर नहीं कर दे, उस पेरिनियम को क्या नहीं कर दे, वो टीयर नहीं कर दे, ठीक है। इसलिए हमें क्राउनिंग का पता होना चाहिए। क्राउनिंग में हमने एक चीज सीखी कि क्राउनिंग के अंदर पेल्विक फ्लोर मसल्स जो होती है ना, उनको क्या करता है, बल्ज करता है, बाहर की तरफ निकालने की क्या करता है, उनको कोशिश करता है, प्रेशर कोज करता है, उन मसल्स के ऊपर क्या कोज करता है, प्रेशर कोज करता है। तो आप क्राउनिंग अगर आपको समझ में आ गई तो आप कह दोगे हाँ अब बेबी की डिलीवरी होने वाली है। आप कहोगे कि मैम इसकी क्राउनिंग हो रही है, अब इसकी अगली क्या करवानी है, हमें डिलीवरी करवानी है, किसके द्वारा करवानी है, एक्सटेंशन के द्वारा करवानी है। अब इस क्वेश्चन में यही कह रहा है ये कि एक नर्स को कैसे पता लगेगा कि बस अब बेबी का बर्थ होने वाला है। मतलब हमें यह समझना है कि इस क्वेश्चन को अगर हम इनडायरेक्टली अगर एक लाइन में लिखते तो ये ये लिखा हुआ होता कि how will you recognise the crowning, ठीक है, how will a nurse recognise the crowning. दोनों लाइन एक ही बात है कि बेबी का बर्थ होने वाला है या क्राउनिंग को कैसे पहचानेगी। तो देखो सबसे पहला भाई bloody discharge from the vagina increases, कि ब्लड का डिस्चार्ज होने लग गया उससे पहचानेगी, बिल्कुल गलत बात है। ब्लड का डिस्चार्ज ज्यादातर कब बढ़ता है दोस्तों, गस ऑफ जो ब्लड है ना, वो मैंने आपको पिछली क्लास में करवाया हुआ है, गस ऑफ ब्लड हमेशा तब बढ़ता है जब प्लासेंटा का क्या होता है, सेपरेशन होता है, प्लासेंटा का सेपरेशन होता है। लेकिन यहाँ पर बेबी की डिलीवरी की बात कर रहा है, वो प्लासेंटा की डिलीवरी की बात नहीं कर रहा, इसलिए ब्लडी डिस्चार्ज क्या है, इंक्रीज नहीं होगा, ब्लडी डिस्चार्ज क्या नहीं होगा, इंक्रीज नहीं होगा। Next, perineum begins to bulge with each contraction, जैसे जैसे कॉन्ट्रैक्शन आएगा तो पेरिनियम बाहर की तरफ बल्ज होगा, ठीक है, मतलब उसके ऊपर जो फीटल हेड है वो क्या कोज कर रहा है, प्रेशर कोज कर रहा है। और यही मैंने आपको बताया था किसमें होता है, क्राउनिंग में। यही तो होता है कि क्राउनिंग के अंदर फीटल हेड क्या होता है, पेरिनियम के ऊपर प्रेशर कोज करता है, तो पेरिनियम ऐसे बाहर निकलने की क्या करता है, कोशिश करता है, इसीलिए हम वहां पर हम एपिजिटोमी करते हैं। तो ये अभी तक बिल्कुल सही है। नेक्स्ट पढ़ते हैं कि हो है क्यों नहीं। Client become irritable and stops following instruction. देखो क्लाइंट जो इरिटेबल है ना, जो क्राउनिंग जो हो रही है ना, वो तो बीच में हो रही है, जबकि क्लाइंट जो है ना वो इरिटेबल कब होने लग जाता है पता है, एक्टिव स्टेज ऑफ लेबर में। अब एक्टिव स्टेज ऑफ लेबर कौन सी स्टेज में आता है, फर्स्ट स्टेज ऑफ लेबर में। तो यहां से ही क्लाइंट क्या हो जाता है, स्टार्ट हो जाता है, क्या होना, इरिटेट होना। अब आप ये तो कहोगे नहीं कि फर्स्ट स्टेज में कह दिया इरिटेट हो गई, अब इसकी डिलीवरी होने वाली, बेबी की देखो डिलीवरी हो गई, ऐसा तो है नहीं। क्यों? क्योंकि इरिटेट तो बहुत पहले हो गई। तो इरिटेट से हम कभी भी नहीं कह सकते कि अभी डिलीवरी होने वाली है, क्योंकि उसको पेन होगा कॉन्ट्रैक्शन के साथ में, सर्वाइकल डायलेशन के कारण भी पेन होगा, तो वो इरिटेट तो होगी ही। तो उससे हम ये नहीं बता सकते कि अभी डिलीवरी, डिलीवरी सिर्फ हम एक चीज से बताएंगे, that is crowning, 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 crowning से सिर्फ हम बता सकते हैं। Next is contractions occur more frequently, are stronger and last longer. बिल्कुल सेम जो इसका जो मैंने रीजन बताया था ना, वो भी इसका भी रीजन है। फर्स्ट स्टेज के अंदर जो लेटेंट, जो फर्स्ट स्टेज, फर्स्ट स्टेज की एक्टिव स्टेज, ट्रांजिशनल और एक्टिव एक ही बात है, ठीक है, हम पढ़ते ही ट्रांजिशनल कोई काम की नहीं है, वो मेन जो होती है वो दो ही होती है, लेटेंट एंड एक्टिव, आप पढ़ लेते हो, वो कोई काम की नहीं है। सेकंड स्टेज, सेकंड स्टेज, ठीक है, फर्स्ट स्टेज के अंदर क्या होता है कि 15 से 30 सेकंड के लिए कॉन्ट्रैक्शन आते हैं, फॉर 15 टू 30 सेकंड।
For 15 to 30 second. याद रखना है, ये क्वेश्चन भी आता है। इन 15 टू 30 मिनट्स, 15 से 30 मिनट में, मतलब एक कॉन्ट्रैक्शन कितनी देर में आएगा, 15 मिनट में आएगा, फिर दूसरा 30 मिनट में आएगा, कोई 18 मिनट में आएगा। तो रेंज जो है वो 15 से 30 मिनट आने के बाद सिर्फ कितनी देर के लिए रहता है, सिर्फ इतनी देर के लिए रहता है, वो 15 से 30 सेकंड के लिए रहता है। लेकिन एक्टिव स्टेज में और सेकंड स्टेज के अंदर कॉन्ट्रैक्शन क्या होते हैं, दोनों धीरे धीरे बढ़ते जाते हैं, ठीक है। जैसे मतलब 30 सेकंड में आया, फिर 40 में आएगा, फिर 45 में आएगा, ठीक है, मतलब सॉरी 45 सेकंड के लिए रहेगा, और जो टाइम पीरियड है वो क्या होता जाता है दोस्तों, घटता जाता है। जैसे 30 मिनट में आया, फिर उसके बाद में और कम होता जाएगा, फिर और कम होता जाएगा। तो लगभग 45 से 60 सेकंड के लिए रहते हैं, और कितनी देर में आते हैं, in 3 to 5 minute, 3 to 5 minute, 2 to 3 minute लिखो, इन 2 टू 3 मिनट, 2 से 3 मिनट के अंदर क्या आने लग जाते हैं, कॉन्ट्रैक्शन आने लग जाते हैं, मतलब कॉन्ट्रैक्शन बढ़ते जाते हैं। लेकिन कहां से स्टार्ट हो जाते हैं ये, एक्टिव स्टेज से ही क्या हो जाते हैं, स्टार्ट हो जाते हैं। ध्यान रखना, नॉर्मल और एबनॉर्मल कॉन्ट्रैक्शन का भी ध्यान रखना। नॉर्मल कॉन्ट्रैक्शन इधर लिख लो, नॉर्मल जो कॉन्ट्रैक्शन होते हैं वो कितने होते हैं, 3 से 5 कॉन्ट्रैक्शन आने चाहिए, 3 से 5 contraction, 3 to 5 contraction in 10 minutes. अगर 10 मिनट के अंदर 3 टू 5 कॉन्ट्रैक्शन आ रहे हैं तो हम उन्हें हम क्या बोलेंगे, नॉर्मल या सफिशिएंट कॉन्ट्रैक्शन बोलेंगे। इन्हें हम क्या बोलेंगे, नॉर्मल या सफिशिएंट कॉन्ट्रैक्शन। लेकिन अगर दोस्तों जो कॉन्ट्रैक्शन जो है, अगर कॉन्ट्रैक्शन जो है वो 2 या फिर 2 से कम आए तो इन्हें हम हाइपोटोनिक कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं। और अगर ये कॉन्ट्रैक्शन 6 या 6 से ज्यादा आए तो इसे हम टैकीसिस्टोल बोलते हैं। ध्यान रखना, इसे हम क्या बोलते हैं, टैकीसिस्टोल। आपको लग रहा होगा यहाँ पर मैं हाइपरटोनिक बोलूंगा, लेकिन उसे क्या बोलते हैं, टैकीसिस्टोल बोलते हैं। ठीक है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन इस ये क्वेश्चन काफी टाइम ले लिया इसने, फिर आगे देखते हैं। चलो, तो contraction occurs more frequently and stronger and last longer. ऐसा नहीं है कि बेबी की डिलीवरी होने वाली होती है तभी ऐसा होता है, जबकि ये तो क्या कब होने लग जाता है, एक्टिव स्टेज ऑफ लेबर में ही ऐसा होने लग जाता है, इसलिए ये भी क्या है, गलत है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा perineum begins to bulge with each contraction. जैसे जैसे कॉन्ट्रैक्शन होगा तो पेरिनियम बल्ज करेगा, बाहर की तरफ आने का प्रयास करेगा, क्योंकि बेबी का हेड उस पर क्या कोज करता है, प्रेशर कोज करता है। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक बार मैं ये देखता हूं कितने क्वेश्चन बच रहे हैं, 1 2 3 4 बच रहे हैं अभी तो। चलो देखते हैं। An infant is born precipitously in the emergency department, what should the nurse do first? सबसे पहले तो इस वर्ड को समझो। प्रेसिपिटेट लेबर का मीनिंग क्या होता है दोस्तों? प्रेसिपिटेट लेबर का मीनिंग ये होता है कि अगर कोई भी बेबी की अगर डिलीवरी, बेबी की अगर डिलीवरी लेस देन टू आवर में हो जाए, लेस देन टू आवर, सिर्फ दो घंटे में डिलीवरी हो गई, सोचो आप, तो उसे हम क्या कहते हैं, प्रेसिपिटेट लेबर कहते हैं, ठीक है। अगर बेबी की डिलीवरी सिर्फ दो घंटे से कम में भी हो जाए ना तो इसे हम प्रेसिपिटेट लेबर कहते हैं। अगर बेबी की डिलीवरी, अगर बेबी की डिलीवरी फर्स्ट स्टेज और सेकंड स्टेज जो है वो अगर मोर देन एटीन आवर हो जाए तो इसे हम प्रोलोंग्ड लेबर कहते हैं। इसे हम किस नाम जानते हैं, प्रोलोंग्ड लेबर के नाम से जानते हैं। अगर डिलीवरी सैंतीस वीक से पहले हो जाए तो प्रीटर्म बोलते हैं। अगर बयालीस वीक के बाद में हो जाए तो इसे हम किस नाम से जानते हैं, पोस्ट टर्म के नाम से जानते हैं। और अगर चालीस से बयालीस वीक के बीच में हो तो इसे हम पोस्ट डेटेड डिलीवरी कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, पोस्ट डेटेड डिलीवरी। अब नेक्स्ट देखो कि एक इन्फेंट है उसको वो प्रेसिपिटस लेबर के द्वारा हुआ है, एक बच्चा हुआ है अभी के अभी, ठीक है, न्यू बॉर्न है वो, वो कैसे बॉर्न हुआ है, प्रेसिपिटस, मतलब कि दो घंटे से भी जल्दी। ऐसे जो बेबी होते हैं ना दोस्तों, ध्यान रखना आप हमेशा, प्रेसिपिटस लेबर वाले जो बेबी होते हैं रेस्पिरेटरी कॉम्प्रोमाइज रहते हैं, इनको क्या होती है, रेस्पिरेशन की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो हमारा पहला जो टारगेट होगा वो किस पे होगा, हमेशा ब्रीथिंग पे होगा, या फिर हम कहें जो किस पे होगा, एबीसी के अंदर अगर हम देखें तो हमारा क्या होगा कि वो जो बेबी है उसको हम रेस्पिरेशन दे पाए, ऑक्सीजन दे पाए, ठीक है। एयरवे होगा, क्या होगा, एयरवे। अब देखो पहला काम, tie and cut the umbilical cord. नहीं, हमें पहला फोकस अम्बिलिकल कॉर्ड को कट नहीं करना। अगर मान लो आपने अम्बिलिकल कॉर्ड को कट कर दिया और उसको फिर रेस्पिरेशन नहीं मिला और बेबी की क्या हो सकती है, डेथ हो सकती है। तो पहला काम तो हम बेबी को उसका एयरवे स्टार्ट करेंगे, और वो कैसे स्टार्ट होता है आपको पता है, क्राइंग के द्वारा होता है। तो हम क्या कर, क्या काम करते हैं, हम बेबी को पहले तो बेबी का जो भी एयरवे जो म्यूकस है उसको क्लीन करेंगे, बेबी को हेड को डाउन करेंगे चेस्ट से, ठीक है, जिससे क्या होता है कि जो म्यूकस है वो भी आउट हो जाता है। और फिर उसके बाद बेबी को हम क्या करेंगे, उसकी पीठ को थपथपाएंगे, जिससे बेबी क्या करेगा, क्राइंग करेगा। क्राइंग करने से क्या हो जाता है, स्टार्ट हो जाता है। फिर जस्ट कट करते हैं। Establish an airway for the newborn, बिल्कुल सही बात है। अगर बेबी हुआ है तो सबसे पहला फोकस हमें किस पे करना है दोस्तों, एयरवे पे करना है। और एयरवे कैसे है वो मैंने आपको बता दिया कि हमें क्या करना है, उसकी जो बैक है उसको रब करना है, उसको हमें क्राइंग करवाना है, जिससे उसका एयरवे सर्कुलेशन क्या हो जाए दोस्तों, स्टार्ट हो जाए। ठीक है, ascertain the condition of the uterine fundus, हमें यूट्राइन फंडस की कंडीशन देखनी है। ये लोग इधर तो डिलीवरी हुई है और वो कह रहा है फंडस को देखो। फंडस को कब देखा जाता है दोस्तों, फंडस को जब देखा जाता है जब हम प्लासेंटा का क्या देख रहे हो, सेपरेशन देख रहे हो, या तो प्लासेंटा बाहर नहीं आए या फिर बाहर आ जाए। अगर नहीं आ रहा तो भी हम फंडस देखते हैं कि कहीं फंडस सॉफ्ट तो नहीं है। सॉफ्ट होने के कारण कई बार क्या होता है, प्लासेंटा बाहर नहीं आता है, रिटेन्ड प्लासेंटा की कंडीशन में देखेंगे, लेकिन बेबी की डिलीवरी के बाद नहीं देखते कि डिलीवरी हुई और जबकि जब हमने क्या देखा, हमने फंडस देखा। फंडस अब कम देखते हैं, क्या तो प्लासेंटा सेपरेट होने में तीस मिनट से ज्यादा ले रहा हो तब हम देखेंगे कि कहीं प्लासेंटा क्या, सॉरी हाँ, जब कहीं फंडस क्या नहीं हो रहा हो, फंडस से सॉफ्ट नहीं हो रहा हो, ठीक है, सॉफ्ट जो फंडस होता है उससे कई बार प्लासेंटा क्या नहीं हो पाता, बाहर नहीं आ पाता है, तब हम फंडस को देखेंगे। लेकिन यहाँ पर तो हमें बेबी का एयरवे भी देखना है, कॉर्ड भी कट करनी है, बाकी भी चीजें करनी है, तो यहाँ पर फंडस तो बिल्कुल ही काम का नहीं है अभी हमारे लिए, तो फंडस को नहीं देखेंगे कि फंडस की क्या कंडीशन है। Arrange the transport for mother and infant to the birthing unit, बिल्कुल गलत है। जब तक बेबी का कॉर्ड कट नहीं किया आपने, बेबी को, बेबी का एयरवे स्टार्ट नहीं किया, बेबी को अपने मदर को दिया नहीं, बस बेबी की डिलीवरी हुई है और आप उसको ये लो पकड़ो, अम्बिलिकल कॉर्ड इसमें अटैच है, आप ले जाओ इसको और ऊपर जाओ और वो वार्ड वाले वो ही देखेंगे। तो ये तो सबसे ही क्या है, इररेस्पॉन्सिबल ऑप्शन हो गया ये तो बिल्कुल, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए। अरेंज हम ही ट्रांसपोर्ट करते हैं जब मदर स्टेबल हो जाता है उसको बेबी दे देते हैं हम, बिल्कुल तब देते हैं। तो इसमें सबसे ज्यादा फोकस किस पे किया जाता है दोस्तों, तो आपको ध्यान रखना है कि वो फोकस हम किस पे करेंगे, एयरवे पे करेंगे। किस पे करेंगे, एयरवे पे करेंगे। तो ये क्वेश्चन कभी भी आपका गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि when taking the health history of a client who is admitted for repair of a cystocele and rectocele. देखो ये दो वर्ड हैं, एक वर्ड है सिस्टोसिली और एक वर्ड है रेक्टोसिली। एक तो सिली होता है और एक होता है फिस्टुला। फिस्टुला के अंदर दोनों चीजें क्या हो जाती है, ओपनिंग हो जाती है, दोनों चीजें एक दूसरे से क्या हो जाती है, अटैच हो जाती है, जुड़ जाती हैं, वो तो क्या कहलाता है, फिस्टुला कहलाता है, ठीक है। जैसे मान लो ब्लैडर का कोई भी कंटेंट है, यूरिन जो है वेजाइना के थ्रू बाहर आ रहा हो, ठीक है, रेक्टम का कंटेंट वेजाइना के थ्रू बाहर आ रहा हो, ठीक है, रेक्टो वेजाइनल फिस्टुला बन रहा हो, ठीक है, वेसिको वेजाइनल फिस्टुला बन रहा हो, ठीक है, ब्लैडर के बीच में और वेजाइना के बीच में वेसिको वेजाइनल कहलाएगा और रेक्टम के बीच में और वेजाइना के बीच में रेक्टो वेजाइनल फिस्टुला कहलाएगा। लेकिन यहाँ पर फिस्टुला वर्ड नहीं है, यहाँ पर सीली वर्ड है, सिस्टोसीली एंड रेक्टोसीली, इनको आपको समझना है। देखो सिस्टोसीली का मतलब क्या होता है, देखो ये यहाँ पे यूट्रस है और ये यहाँ पे नॉर्मल क्या है, ब्लैडर है, ठीक है, ये नॉर्मल कंडीशन हो गई दोस्तों। अब आपको तीनों कंडीशन समझाऊँगा। और यहाँ पर ये रहता है रेक्टम ऐसे, ठीक है, ये है रेक्टम। आप समझो this is normal condition. Cystocele में क्या होगा कि जो ब्लैडर जो है ना वो वेजाइना के अंदर प्रेशर कोज करेगा, वेजाइना के अंदर घुसने की कोशिश करेगा, बल्जेज इनटू द वेजाइना, ठीक है, बल्जेज इनटू द वेजाइना. तो क्या होगा देखो सिस्टोसिली कैसा कंडीशन होगी कि ये है यूट्रस और यहाँ पर देखो ब्लैडर यहाँ तक पहुँच गया। इसमें देखो ब्लैडर कहाँ था, यहाँ बिल्कुल वेजाइना की स्ट्रक्चर देखो, यहाँ पर प्रेशर कोज करके इसने वेजाइना को बिल्कुल क्या कर दिया, इस प्रकार कर दिया है, ठीक है, ऐसा कर दिया, तो यही यहाँ तक पहुँच जाता है। तो ऐसी कंडीशन के अंदर क्या हो जाता है दोस्तों, यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस देखने को मिलता है, क्योंकि इस पे प्रेशर के कारण है ना जो ब्लैडर जो होता है ना उसके अंदर स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस होने लग जाता है। मतलब कि क्या होता है कि इनकॉन्टिनेंस की कंडीशन देखने को क्या मिलती है, देखने को मिलती है इनकॉन्टिनेंस। इनकॉन्टिनेंस ऑफ यूरिन आपने सुना होगा कि कंट्रोल नहीं होता है, ठीक है। तो सिस्टोसिली में हमेशा क्या हो जाता है कि जो यूरिन ब्लैडर का जो कंट्रोल है ना वो क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसने अपनी पोजीशन खो दी और पोजीशन खो के उसने वेजाइना के अंदर वो क्या हो रहा है, घुस रहा है वहाँ पर, ऐसे मान लो आप, ठीक है, वो अंदर की तरफ जा रहा है यहाँ पर। तो इससे हम किस नाम से जानते हैं, सिस्टोसिली के नाम से हम इसे जानते हैं। इसे हम किस नाम से जानते हैं, सिस्टोसिली के नाम से जानते हैं। रेक्टोसिली वो भी बिल्कुल ऐसे ही है। इसमें क्या होगा कि जो रेक्टम जो होगा रेक्टम जो है ना वो इस तरफ आने लग जाएगा। अब ये रेक्टम इस तरफ घुसेगा किसकी तरफ, वेजाइना की तरफ, तो ऐसी कंडीशन के अंदर देखने को क्या मिलता है, कॉन्स्टिपेशन देखने को मिलता है, ठीक है। फिस्टुला अगर होता है ना दोस्तों, फिस्टुला में क्या हो जाती है, ओपनिंग हो जाती है। फिस्टुला में क्या हो जाती है, ओपनिंग हो जाती है। कैसे देखो एक बार मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। फिस्टुला भी आपको यहाँ का जो कंटेंट है ना वो डायरेक्टली यहाँ जाने लग जाए तो ये क्या कहलाता है, ये फिस्टुला कहलाता है। लेकिन यहाँ पर फिस्टुला नहीं है, सीली है, दोनों स्ट्रक्चर है अलग अलग, दोनों के कंटेंट नहीं जाएँगे, लेकिन वो प्रेशर कोज करेगा और उस प्रेशर के कारण यूरिन का क्या होगा, इनकॉन्टिनेंस होगा। यूरिन का क्या होगा, इनकॉन्टिनेंस क्या होगा दोस्तों, यूरिन होगा, मतलब कंट्रोल नहीं रहता है यूरिन का, ठीक है। यूरिन का क्या नहीं रह पाता है, कंट्रोल नहीं रह पाता है, ठीक है। क्योंकि जो ब्लैडर की जो मसल्स है वो इधर चली गई, जिन मसल्स के द्वारा हम क्या करते हैं, कंट्रोल करते हैं, तो जिन मसल्स के द्वारा हम कंट्रोल कर रहे हैं वो किस तरह साइड शिफ्ट हो जाते हैं वेजाइना के थ्रू। और इधर क्या देखने को मिलता है, रेक्टोसिली होता था कॉन्स्टिपेशन। अब हमारे पास ऐसा क्लाइंट है जिसको दोनों ही कंडीशन है, इधर की साइड से ब्लैडर घुस रहा है वेजाइना के अंदर और इधर की साइड से कौन घुस रहा है, रेक्टम घुस रहा है। तो ये कंडीशन क्या कहलाती है, सिस्टोसिली एंड रेक्टोसिली। सबसे पहले तो ये कंडीशन समझना जरूरी है। तो वो क्यों आया है, वो रिपेयर करवाने के लिए आया है, मतलब वापस से वो शिफ्ट हो जाएँ, वो दोनों अपनी जो स्ट्रक्चर है वहाँ पर क्या हो जाएँ दोस्तों, शिफ्ट हो जाएँ। The nurse should expect the client to report the occurrence of, मतलब ऐसे क्लाइंट के अंदर क्या सिम्टम आता है, बस ये पूछ रहा है ये, ठीक है। लैंग्वेज ऐसे लिख दी इसने कि the nurse should expect, nurse expect करेगी कि ऐसे क्लाइंट के अंदर वो किस चीज का होने का क्या करेगा, रिपोर्ट करेगा। मतलब सीधी बात है कि वो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन पूछ रही है कि जिस क्लाइंट के अंदर रेक्टोसिली हो रहा हो या सिस्टोसिली हो रहा हो कि उसके अंदर क्या क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन आएगा। पहली बात, white vaginal discharge and itching कभी भी नहीं आता। व्हाइट वेजाइनल डिस्चार्ज और इचिंग किसमें होती है, आपकी इंफेक्शन में होती है। और इंफेक्शन में भी अगर आपसे कोई पूछे तो ट्राइकोमोनास, ट्राइकोमोनास वेजाइनलिस, ठीक है, इसके इन्फेक्शन के अंदर क्या देखने को मिलता है, व्हाइट वेजाइनल डिस्चार्ज देखने को मिलता है। और इचिंग को बोलते हैं प्रूराइटिस, और प्रूराइटिस देखने को मिलता है। या फिर किसके अंदर देखने को मिलता है व्हाइट वेजाइनल डिस्चार्ज, ल्यूकोरिया के अंदर, ठीक है, किसके अंदर देखने को मिलता है, ल्यूकोरिया के अंदर। और ल्यूकोरिया का जो रीजन होता है ना वो कौन सा हार्मोन होता है, एस्ट्रोजन हार्मोन। डीसी दत्ता के अंदर ये प्रोजेस्ट्रॉन दे रखा है, लेकिन ध्यान रखना विलियम्स की बुक सबसे अच्छी बुक है, उसके अंदर और आपको हर कहीं ये क्या मिलेगा, एस्ट्रोजन मिलेगा। तो आपको अभी इसे याद रखना है कि ल्यूकोरिया के अंदर भी क्या होता है, व्हाइट वेजाइनल डिस्चार्ज होता है, लेकिन उसका कारण क्या होता है, एस्ट्रोजन हार्मोन है। यहां पर सिर्फ स्ट्रक्चर ने प्रेशर कोज किया उसके ऊपर, प्रेशर के कारण जो सिम्टम आए वो मैंने आपको बता दिए, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि ब्लीडिंग होने लग जाए या वेजाइनल डिस्चार्ज होने लग जाए, तो ऐसा तो कुछ होने का मतलब ही नहीं है। तो ये बिल्कुल क्या हो गया दोस्तों, गलत हो गया, रॉन्ग। सेकंड क्या है, sporadic bleeding and abdominal pain, नहीं, किसी भी प्रकार की कोई भी ब्लीडिंग आपको देखने को नहीं मिलती है, ठीक है। स्पोरेडिक का मतलब इरेगुलर ब्लीडिंग हो गई, इरेगुलर इंटरवल में ब्लीडिंग हो गई, तो ऐसी कोई भी ब्लीडिंग देखने को नहीं मिलती है, कोई एब्डोमिनल ऐसा पेन देखने को भी नहीं मिलता है। एलिवेटेड टेम्परेचर, टेम्परेचर किसमें एलिवेटेड होगा? इन्फेक्शन में होगा, इन्फेक्शन के अंदर होगा। यहां पर इन्फेक्शन हो रहा है क्या? नहीं हो रहा, ठीक है, इन्फेक्शन नहीं हो रहा है, ठीक है। एंड इंट्रैक्टेबल डायरिया, एक बात बताओ, रेक्टोसीली में मैंने आपको क्या बताया था? डायरिया नहीं होता, क्या होता है दोस्तों? कॉन्स्टिपेशन होता है। क्या होता है? कॉन्स्टिपेशन। इंट्रैक्टेबल का मतलब यही होगा कि उसके प्रेशर के कारण, ठीक है। इसके बाद stress incontinence and low abdominal pressure, बिल्कुल ठीक है ये। स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस जरूर होगा क्योंकि ब्लैडर ने, ब्लैडर का और वेजाइना दोनों क्या एक दूसरे पे क्या कर रहे हैं? प्रेशर कोज कर रहे हैं, उसके कारण यूरिन का क्या होता है? इनकॉन्टिनेंस होता है। उसमें प्रेशर क्या होता है? एब्डोमिनल कैविटी, एक बात बताऊं, जिस नॉर्मल पोजीशन के अंदर है, जहां पर यूट्रस है, जहां पर रेक्टम है, तो वो एक नॉर्मल प्रेशर मेंटेन रखती है। लेकिन कोई भी चीज अगर दूसरी जगह शिफ्ट हो जाती है तो वहां पर स्पेस बन जाता है, और स्पेस बनने के कारण वहां पर का प्रेशर क्या हो जाता है दोस्तों? लो हो जाता है। इसलिए लो एब्डोमिनल प्रेशर देखने को मिलता है। और क्या देखने को मिलता है? Stress incontinence. स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस का कारण मैंने आपको बता दिया कि किस कारण से क्या हो रहा है, स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस हो रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वेजाइना और ब्लैडर एक दूसरे पे प्रेशर कोज कर रहे हैं और जो ब्लड है वो वेजाइना के अंदर घुस रहा है, उसके कारण क्या हो रहा है? स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस देखने को मिल रहा है। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब दो ही क्वेश्चन बचे हैं। Next question, during the second postpartum hour, ठीक है, मतलब कि बेबी की डिलीवरी हुई है, उसका सेकंड आवर है, दूसरा घंटा है, after a long labour and birth, ठीक है, काफी लंबे समय के बाद में लॉन्ग लेबर था और बर्थ था। A nurse identifies that the client has heavy vaginal bleeding. देखो ब्लीडिंग वर्ड लिख दिया हैवी, ऐसे वर्ड से आप समझ जाओ कि वो हमेशा हमें एबनॉर्मलिटी दिखा रहा है, ठीक है, क्या दिखा रहा है? एबनॉर्मेलिटी दिखा रहा है। हैवी वर्ड दे दिया सीधा ही उसने। That does not diminish after fundal massage, हमने क्या दिया उसको? फंडल मसाज दिया। क्यों देते हैं फंडल मसाज? फंडल मसाज क्या काम करता है दोस्तों? फंडल जो मसाज होता है ना, वो जो यूट्रस है ना उसकी टोनिसिटी को बढ़ाता है, यूट्रस की टोन को क्या करता है? इंक्रीज करता है। कौन से मैनर में दिया जाता है ये जरूर ध्यान रखना, downward and backward, downward and backward manner में दिया जाता है ये बैकवर्ड, ठीक है। पीछे की तरफ फंडस पे हम क्या करते हैं, पीछे की तरफ और नीचे की तरफ हम फंडस पे प्रेशर कोज करते हैं, तो मतलब थोड़ा थोड़ा सा हल्का सा मसाजिंग करते हैं, प्रेशर नहीं, तो उसे हम किस नाम से जानते हैं? फंडल मसाज के नाम से जानते हैं। उसमें क्या होता है कि जो यूट्रस जो होता है वो थोड़ा कॉन्ट्रैक्ट होने लग जाता है, उसके अंदर थोड़ी सी टोन आने लग जाती है, ठीक है। तो वो हम करते हैं, उससे क्या होती है कि ब्लीडिंग क्या हो जाती है दोस्तों, रुक जाती है, उससे ब्लीडिंग क्या हो जाती है, रुक जाती है।
फिर उसके बाद अब ये कह रहा है कि ये कंडीशन हो रही थी कि क्लाइंट है ना उसको ब्लीडिंग हो रही थी, हम उसको हमने मसाज दिया, मसाज फंडल मसाज देने की कोशिश की भाई ब्लीडिंग रुक जाए, ठीक है, कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाए उस साइड पे तो ब्लीडिंग रुक जाएगी, लेकिन ब्लीडिंग नहीं रुकी। अब बीच में क्लाइंट क्या कह रहा है, क्लाइंट क्या कह रहा है, क्लाइंट ये कह रहा है कि I am so thirsty, मुझे बहुत तेज क्या लग रही है दोस्तों, प्यास लग रही है, can I have some ginger ale, ठीक है। अब इसको आप जिंजर एली ये सब काटो, वाटर लिख लो, कि मुझे क्या मैं पानी पी लूं, how should the nurse reply, ठीक है, सीधा से आप तुम जिंजर एली ये सब छोड़ो, इतनी चीजें मत पियो, उसको डायरेक्ट पानी पी लो, ठीक है। अगर वो क्वेश्चन ऐसे भी आता है या जिंजर एली जो भी आया कि मैं बहुत प्यासा हूं, क्या मैं ये पी सकता हूं, जिंजर एली पी सकता हूं या फिर मैं वाटर पी सकता हूं। अब नर्स को क्या करना चाहिए, पहली बात ब्लीडिंग हो रही है, ब्लीडिंग को रोकने का हमने प्रयास किया हमारे इंटरवेंशन के द्वारा, जो कि हमारा इंटरवेंशन क्या था, फंडल मसाजिंग था। अब फंडल मसाजिंग के द्वारा ब्लीडिंग नहीं रुकी, ब्लीडिंग हैवी हो रही है। हैवी कब होती है, जब कोई आर्टरी रैप्चर हुई हो बड़ी। अब आर्टरी को रैप्चर हुआ है तो आर्टरी कभी भी कभी भी फंडल मसाज कर लो और कुछ कर लो, उससे ठीक होने वाली नहीं है। कब होगी, जब हम आर्टरी को क्या करेंगे, लाइगेट करेंगे। आर्टरी को क्या करेंगे हम, लाइगेट करेंगे। अब आर्टरी को लाइगेट कहां किया जाता है दोस्तों, ओटी में किया जाता है। और ओटी में कोई भी प्रोसीजर कब किया जाता है, जब क्लाइंट क्या होगा, एनपीओ होगा। क्लाइंट क्या होगा, एनपीओ होगा। अब बाकी की चीजें आप खुद समझ जाओ। It is good to regain, देखो आपको अक्सर दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे, चलो मैं आपको एक बार इनको जूम करने का प्रयास करता हूं, अगर ये हो जाता तो नहीं होंगे ये, चलो ठीक है। It is good to regain your fluids, वो कह रहा है कि अच्छी बात है, नर्स कह रही है। अब आपको देखना है कि how should the nurse reply, nurse को कौन सा रिप्लाई देना चाहिए। लेकिन ऑप्शन में पहला ऑप्शन में क्या कह रहा है वो, नर्स उसको क्या कह रही है कि बहुत अच्छी बात है कि तुम पानी पियोगे, मैं तुम्हारे लिए अभी पानी लेके आती हूँ। अगर उसने ऐसा कर दिया ना तो डॉक्टर आपको कहेगा कि तुम क्या ध्यान रखती हो, अब इसका हम ऑपरेशन कैसे करें, क्यों, अगर एनपीओ नहीं रहेगा तो फ्लूइड वो क्या कर देता है, एस्पिरेट कर देता है। क्या कर देता है, एस्पिरेट कर देता है। अब एस्पिरेशन हो गया तो उसकी डेथ हो जाएगी। अब वो उसको क्या कह रही है कि अच्छी बात है तुम पानी पियोगी, वहां तो बिल्डिंग्स ठीक नहीं हो रही, वो उसके पानी का इंतजाम कर रही है, हाँ मैं तुम्हारे लिए पानी लेके आती हूँ। बिल्कुल गलत ऑप्शन है। ऐसे क्लाइंट को हमें एनपीओ रखना पड़ेगा ताकि ओटी में जाके उसकी जो आर्टरी है वो लाइगेट हो, क्योंकि हमारे पास और कोई ऑप्शन बचा ही नहीं है। तो ये बिल्कुल गलत। I can imagine, मैं इमेजिन कर सकती हूँ कि how thirsty you are, कि तुम बहुत ज्यादा प्यासे हो। However I must get an order before giving you any fluid, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें कोई भी पानी दूंगी ना उससे पहले, फ्लूइड देने से पहले मैं एक बार डॉक्टर से पूछकर ही दे सकती हूँ। बिल्कुल गलत है, मैंने आपको कल भी बताया था नर्स को रिसोर्सफुल होना चाहिए, उसको पता होना चाहिए कि कब क्लाइंट को पानी की जरूरत है, कब नहीं है, कब दे सकते हैं कब नहीं। ये कोई ड्रग नहीं है जो हम डॉक्टर से पूछेंगे फिर इसको देंगे, ठीक है। पोजिशन और पोजीशन हो गई या फ्लूइड हो गया, वो हमको खुद को ही क्या करना पड़ेगा, डिटरमाइन करना पड़ेगा। किसी भी ड्रग के हमें साइड इफेक्ट पूछते, एडमिनिस्टर करने की बात आती है वहां हम जरूर कह सकते हैं, हम पूछेंगे। लेकिन अगर कोई भी ड्रग कोई क्लाइंट हमें से साइड इफेक्ट पूछ रहा है, उसका यूज पूछ रहा है, ठीक है, उसके कोई भी चीज हमें उसका एडवर्स इफेक्ट पूछ रहा है, वो हम खुद बताएंगे। वो हमें पूछ रहा है कि पानी पीऊं या नहीं पीऊं, हम खुद बताएंगे ये चीज। हम वो कह रहा है कि मैं पोजीशन चेंज करूं या नहीं करूं, हम खुद बताएंगे, हम डॉक्टर से नहीं पूछेंगे। सिर्फ हम ड्रग को एडमिनिस्टर अगर किसी ड्रग को कर रहे हैं तो जरूर। तो इस, इस ऑप्शन में वो कह रहे हैं कि मुझे डॉक्टर से पूछना पड़ेगा।
मेरे को ऑर्डर लेना पड़ेगा तभी मैं कह सकती हूँ, मुझे पता है तुम बहुत प्यासी हो, लेकिन बिल्कुल गलत है। हमें खुद को पता होना चाहिए कि ऐसे क्लाइंट जिसके अंदर ब्लीडिंग हो रही है उस क्लाइंट के अंदर ब्लीडिंग को रोकने के लिए ओटी में जाना जरूरी है और एनपीओ जरूरी है। तो ये भी गलत हो गया। Your fluid level should return to normal as quickly as possible, ये कह रहा है कि तुम्हारा जो फ्लूइड लेवल जो गिर गया है ना, कम हो गया है क्योंकि ब्लीडिंग के कारण, तो वो वापस नॉर्मल आना जरूरी है। ये बिल्कुल सही बात है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। The blood loss can begin to balance if you drink enough water, ये बिल्कुल गलत लाइन कह दी उसने। पहली लाइन तो बिल्कुल सही कह दी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है भाई, फ्लूइड तुम्हारा गिर गया है और तुम्हें फ्लूइड की जरूरत है, तो मतलब ये आईवी दे सकते हैं उसको, ठीक है, ऐसे क्लाइंट को आईवी फ्लूइड दिया जा सकता है, लेकिन वो ओरली की डिमांड कर रही है, उसको तो जिंजर एली चाहिए। तो लेकिन दूसरी लाइन उसने क्या कह दी कि तुम अगर ज्यादा पानी पियोगे ना अच्छी तरह तो तुम्हारा क्या हो जाएगा, फ्लूइड लॉस दूर हो जाएगा। कोई उसको डायरिया के कारण तो हो नहीं रहा कि आप, आपको भाई उससे पानी पियो अच्छी तरह से आपका ट्रीट हो जाएगा, पानी की जो कमी है वो दूर हो जाएगी। उसको तो ब्लीडिंग हो रही है, ब्लीडिंग नहीं रुकेगी तो फ्लूइड क्या ब्लड का लॉस हो रहा है, उसकी डेथ हो जाएगी, मुझे कितना भी पानी पी ले। इसलिए ये बिल्कुल क्या है, गलत है। पानी पीने से कभी भी उसके जो फ्लूइड है उसका वो नहीं किया जा सकता और हमें पेशेंट को एनपीओ रखना भी जरूरी है। तीन ऑप्शन गलत हो गए, चौथा हमारे पास आंसर आ ही गया, फिर भी हम इसको पढ़ते हैं। As difficult as it is, ये बहुत मुश्किल है। It is best for you to wait for the bleeding to subside, आप जब तक पानी नहीं पी सकते जब तक कि आपकी ब्लीडिंग नहीं रुक जाती है। बिल्कुल सही बात की भाई, ब्लीडिंग पे हमें कंसर्न करना है। नेक्स्ट क्या करा है, I can give you moisturiser for your lips to relieve the dryness. हाँ मैं तुम्हें वो तो नहीं दे सकती लेकिन मॉइस्चराइजर दे देती हूँ, तुम अपने लिप्स पे लगा लो, पानी नहीं पिला सकती आपको। क्यों? क्योंकि इस टाइम मुझे आपकी ब्लीडिंग को रोकना मेरी प्रायोरिटी है और ब्लीडिंग को रोकने के लिए आपको ओटी में भेजा जाएगा और आपका एनपीओ रहना क्या है, जरूरी है। ये सब बातें इसके अंदर क्या है समाहित है, क्योंकि इसके अंदर वो कह रही है कि आपकी ब्लीडिंग को रोकना मेरी क्या है, प्रायोरिटी है, और मैं आपको पानी तो नहीं दे सकती लेकिन मैं आपको मॉइस्चराइजर दे सकती हूँ, आप लिप्स पे लगा लो और उससे आपके ड्राइनेस जो है ना लिप्स की वो जरूर दूर हो जाएगी, लेकिन इस टाइम आपकी ब्लीडिंग रोकना जरूरी है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा दैट इज ऑप्शन फोर्थ या डी। इसके बाद हम देखते हैं next question, question number last tenth. During an emergency birth, emergency में किसी का बर्थ हो गया, ठीक है, इमरजेंसी बर्थ हुआ है, the fetal head is crowning on the perineum, ठीक है, क्या हो रही है, क्राउनिंग हो रही है, कहां पे हो रही है, पेरिनियम पे हो रही है। मैंने आपको समझा दिया इस वीडियो में अच्छी तरह से कि क्राउनिंग क्या होती है, क्राउनिंग कैसे होती है, ये सब हमने देखा। How should a nurse support the head as it is big born, ठीक है, यहां पर ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से आ गया, एक बार मैं आपको समझाता हूं दोबारा से। क्राउनिंग पे क्या होता है कि फीटल जो हेड है, fetal head bulges into pelvis, pelvis के ऊपर क्या कोज करता है, वो प्रेशर कोज करता है, ठीक है। इसके अलावा fetal head visible, fetal head is visible and doesn't go back and doesn't go back after contraction. Contraction के बाद वापस नहीं जाता कि ऊपर चला गया, हमें विजिबल हो गया तो दिखाई देने लग गया, तो वो दिखाई देने ही लग गया। अब इसके बाद क्या होता है कि हमें बेबी की क्या करवानी है दोस्तों, डिलीवरी करवानी है। क्या करवानी है, बेबी की हेड की हमें क्या करवानी है, डिलीवरी करानी है क्राउनिंग के बाद में। अब क्राउनिंग होने के बाद बेबी की जो हेड की जो डिलीवरी करवाई जाती है वो कैसे करवाई जाती है कि हम हमारी चार पांच जो एक जो हाथ है वो यहां पर रखेंगे बेबी के हेड पे, ठीक है, इस प्रकार से फैलाएंगे, और दूसरे हाथ पे एक, एक हम एक हैंकरचीफ लेके, एक रुमाल लेकर, हैंकी लेके उसके नीचे ऐसे लगाते हैं ताकि सपोर्ट मिले, और फिर बेबी को थोड़ा सा क्या करते हैं, एक्सटेंड करते हैं। बिल्कुल ऐसे नहीं कि बहुत ज्यादा प्रेशर, ना तो यहाँ प्रेशर ज्यादा लगना चाहिए, नहीं यहाँ ज्यादा प्रेशर लगना चाहिए, इसको थोड़ा सा प्रेशर लेके बेबी के हेड को क्या करते हैं हम, एक्सटेंशन करते हैं। क्यों एक्सटेंशन करते हैं, क्योंकि हमने देखा है कि जब बेबी की डिलीवरी होती है तो बेबी क्या करवाता है, बेबी क्या करता है, फ्लेक्शन करता है। हमने पहला मूवमेंट हमने देखा कि बेबी क्या करता है, देखो मूवमेंट हमने पढ़े हैं, एक बार मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूं। ये देखिए, सबसे पहले इंगेजमेंट हुआ, फिर फ्लेक्शन हुआ। अब बेबी का फ्लेक्शन है तो डिलीवरी के लिए हमें क्या करना जरूरी है दोस्तों, एक्सटेंशन करना जरूरी है, ठीक है। तो बेबी का जो बर्थ है ना वो करवाना है हमें। अब बेबी का बर्थ कब होगा दोस्तों, बेबी का बर्थ जो होगा वो किसके द्वारा होता है, एक्सटेंशन के द्वारा होता है। और एक्सटेंशन के लिए हम दोनों बोथ हैंड का यूज करते हैं और बोथ हैंड से क्या देते हैं, सपोर्ट देते हैं। एक हम थोड़ा सा सपोर्ट हेड पे देते हैं और एक सपोर्ट थोड़ा सा हम किस पे देते हैं, चिन पे देते हैं। इसे हम और किस नाम से जानते हैं, हो सकता है कि एग्जाम में कभी पूछ ले कि कौन से मैन्यूवर का यूज करके बेबी की हेड की डिलीवरी की जाती है, तो इसको हम बोलते हैं रीजन मैन्यूवर। इसे किस नाम जानते हैं, रीजन मैन्यूवर के नाम से जानते हैं, R I T Z E N E, ठीक है, रीजन बोलेंगे इसको हम। रीजन ये दिया था तो उसका नाम है रीजन मैन्यूवर, जिसके द्वारा हम क्या करते हैं, सपोर्ट करके बेबी के हेड को एक्सटेंड करके क्या करवाते हैं, डिलीवरी करवाते हैं। अब इसके अलावा इसमें क्या क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इससे अलग और ध्यान रखते हैं। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बेबी के हेड की डिलीवरी किसके द्वारा होती है, अभी बता दिया। दूसरा पूछ सकता है एंटीरियर शोल्डर की डिलीवरी कैसे हो सकती है, एंटीरियर शोल्डर की डिलीवरी कौन से मूवमेंट के द्वारा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ सकता है कि पोस्टीरियर शोल्डर की डिलीवरी किसके द्वारा होती है। सारी चीजें एक साथ लिखाऊंगा ताकि आपको कंफ्यूजन ही न हो। दूसरा, ट्रंक की डिलीवरी एंड बाकी की जो बची हुई बॉडी है उसकी डिलीवरी कौन सी मूवमेंट के द्वारा होती है। तो आपको सारे एक जगह याद होनी चाहिए। वो जो बेबी के हेड की डिलीवरी अभी हमने पढ़ा है दोस्तों, एक्सटेंशन के द्वारा होती है, या अगर मैन्यूवर पूछे तो आपको क्या बताओगे, आप रीजन मैन्यूवर बताओगे। दूसरा, एंटीरियर शोल्डर की जो डिलीवरी होती है that is downward and forward, downward and forward. Baby का एंटीरियर जो शोल्डर है ना उसको हम क्या करते हैं, पहले नीचे की तरफ करके फिर आगे की तरफ लेके जाते हैं, थोड़ा सा डाउन करके हेड जो शोल्डर उसको थोड़ा सा डाउन करके और फिर आगे की तरफ लेके जाते हैं, तो downward and forward. Posterior shoulder के पूछता है तो उसको ऊपर की तरफ करते हैं, upward and forward, अपवर्ड एंड फॉरवर्ड। बाकी की पूरी बॉडी की जो डिलीवरी होती है दैट इज लेटरल फ्लेक्शन। किसके द्वारा होती है दोस्तों? लेटरल फ्लेक्शन के द्वारा होती है। और मूवमेंट भी पूरे लेबर के अंदर ही देख लो क्या क्या मूवमेंट देते हैं, ये तो डिलीवरी से रिलेटेड हो गए, ठीक है। फिर पूछ सकता है वो फंडल मसाज में कौन सा मूवमेंट देते हैं, मतलब किस मैनर में देते हैं फंडल मसाज। तो फंडल मसाज के अंदर अभी हमने देखा था downward and backward, downward and backward, backward. और एक चीज और लिख लो, control cord traction. Control cord traction एक प्रोसीजर है जिसके द्वारा हम क्या करते हैं, प्लासेंटा को बाहर निकालते हैं, ठीक है। ये क्या कहलाता है, कंट्रोल कॉर्ड ट्रैक्शन, या इसे बीए मेथड भी कहते हैं, ब्रांड एंड्रयू मेथड। इसे हम दूसरा किस नाम से जानते हैं, ब्रांड एंड्रयू मेथड के नाम से भी जानते हैं, ब्रांड एंड्रयू मेथड। इस मेथड के द्वारा हम क्या करते हैं, उसको बाहर की तरफ खींचते हैं। तो उसमें हम दो चीजें, उसमें भी दोनों हैंड का यूज करते हैं हम। एक हैंड से हम फंडल को ऊपर की तरफ क्या करते हैं, मसाजिंग करते हैं, और दूसरे से हम क्या करते हैं, फोर्सेप का यूज करते हुए जो कॉर्ड है उसको बाहर की तरफ निकालते हैं, ठीक है। तो इस पे अगर पूछे कि यूट्रस पे कौन सा प्रेशर लगाया जाता है, किस मैनर में लगाया जाता है, तो आएगा upward and backward, upward and backward. और अगर ये पूछता है कि यूट्रस न देकर आपको वो पूछे कि कॉर्ड के, कॉर्ड को आप किस मैनर में खींचोगे, एक तो यूट्रस पे आप कैसे प्रेशर दोगे, तो उसमें दोनों प्रेशर दिया जाता है, एक यूट्रस पे और एक कॉर्ड को खींचते रहते हैं। तो उस पे ये पूछेगा कि जो फंडस है उस पे आप कैसे प्रेशर दोगे या यूट्रस पे कैसे प्रेशर दोगे और कॉर्ड को कैसे खींचोगे, तो कॉर्ड को वही downward and backward, downward and backward. इसके अलावा कोई मूवमेंट नहीं है पूरे लेबर के अंदर, ठीक है। तो आपको ये सारे समझ में एक साथ आ गए होंगे, कितने सारे क्वेश्चन एक साथ बन गए हैं। एक जगह आप लिख लोगे ना तो आपको सारे याद हो जाएँगे, अलग-अलग जगह पूरी बुक में पढ़ोगे कभी याद नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो अभी क्वेश्चन करवा देता हूं आपको। During an emergency birth, the fetal head is crowning on the perineum. How should a nurse support the head as it is being born? जैसे कह रहा है कि बेबी के हेड की डिलीवरी होने वाली है, आपको कैसे सपोर्ट देना है, तो मैंने आपको बताया एक्सटेंशन वाला सपोर्ट देना है, रीजन मैन्यूवर वाला सपोर्ट देना है, एक हेड पे रखना है, एक चिन पे रखना है। आपको ऑप्शन देखते हैं क्या कह रहा है ये। पहला, अप्लाई सुप्रा प्यूबिक प्रेशर, मतलब कि जो, जो मदर है ना उसकी प्यूबिक के ऊपर प्रेशर लगाओ। कहीं मैंने कहा हमें सिर्फ कहां प्रेशर लगाना है, बेबी के हेड और इस पे प्रेशर लगाना है, मदर को कहीं भी टच करने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल गलत ऑप्शन है। सुप्रा प्यूबिक प्रेशर से कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Place a hand firmly against the perineum, ठीक है, place a hand firmly against the perineum. जहां से बेबी की डिलीवरी हो रही है ना वहां पर आप जोर लगा दो, उससे क्या होगा दोस्तों, जैसे मान लो बेबी का हेड यहां से ऐसे बाहर आ रहा है और आपने यहीं पर क्या कर दिया, पेरिनियम पे प्रेशर लगा दिया। यहां अगर आपने प्रेशर लगा दिया तो बेबी का हेड बाहर कैसे आएगा, देखो ये ऐसे बेबी बाहर आ रहा है, ये पेरिनियम है, ठीक है, बेबी बाहर आ रहा है, आपने यहाँ पर पेरिनियम पे क्या लगा दिया, प्रेशर लगा दिया, कि बेबी का हेड बाहर आ पाएगा नहीं, ठीक है। ऐसा अगर आपने कर दिया ना तो it will obstruct the delivery, Obstruct the delivery, कभी भी डिलीवरी नहीं हो पाएगी। क्यों? क्योंकि आप जहां से बेबी बाहर आ रहे हैं वहीं पर आपने प्रेशर कोज कर दिया तो डिलीवरी नहीं हो पाएगी। तो ये ऑप्शन भी बिल्कुल क्या हो गया, गलत हो गया। नेक्स्ट क्या है, distribute the fingers evenly around the head. हाँ, ये अभी मुझे बिल्कुल सही लग रहा है कि हेड के ऊपर यहां पर हम क्या करेंगे, हमारी जो फिंगर्स है उनको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे और यहां पर हम क्या देंगे, थोड़ा सा क्या देंगे, हम सपोर्ट देंगे। वैसे इसमें लिखा हुआ नहीं है, हो सकता है कि अगले वाले ऑप्शन में आ जाए। दूसरा हम क्या चिन के ऊपर भी प्रेशर लगाते हैं और फिर हेड को क्या करते हैं, थोड़ा सा एक्सटेंशन देते हैं। तो ये इसमें कोई अभी तक गलती नहीं है। Maintain pressure against the anterior fontanelle, ये कह रहा है कि बेबी का जो एंटीरियर फॉन्टानेल है ना, यहां मैंने यहां बताया आपको, उसने यहां बता रहा है एंटीरियर फॉन्टानेल के ऊपर क्या लगाओ आप, इस जगह पे आप क्या लगाओ, प्रेशर लगाओ। एंटीरियर फॉन्टानेल पे अगर आपने प्रेशर लगाया ना तो वो सॉफ्ट होता है, वो क्या हो जाएगा दोस्तों, इंजर्ड हो जाएगा। अगर वो इंजर्ड हो गया तो फिर तो गए काम से, डिलीवरी कैसे हो पाएगी सही तरह से, ठीक है। तो ये भी क्या है, गलत है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, distribute the fingers evenly around the head and second and second है put under chin, put under chin of baby, ठीक है। ऑप्शन भी दे नहीं रखा, लेकिन आपको पूरी नॉलेज होनी चाहिए। हो सकता है अगला कोई क्वेश्चन ऐसा बने जिसमें ये हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा दैट विल बी सी। तो ये हमारे सारे क्वेश्चन थे जो हमने आज पढ़े हैं। अगली क्लास में हम अगले फिर दस क्वेश्चन देखेंगे। मैं आशा करता हूं कि आप सभी को समझ में आया होगा। सभी अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें। Thank you so much.